हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका engineers wallah में। तो क्या हालचाल है सबके, एक बार हालचाल बता दो। स्टार्ट करेंगे आज क्या, सबसे पहले तो इलेक्ट्रिक सर्किट्स। यार बहुत लोग, बहुत लोगों को सीखना है, बहुत बेसिक से सीखेंगे और इतने बेसिक से सीखेंगे कि अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है और अगर आप ट्वेल्थ पास करके भी आए हैं तो भी आपको पूरा समझ में आएगा, है ना। तो बताते रहना मुझे एक बार और मैं मैसेज देखता रहूंगा। तो जितने भी लोग हैं जिनको कोई भी डाउट होगा तो वो मेरे को स्पेशली रोक के भी पूछ सकते हैं। डिपेंड करता है कि मैं आपका डाउट पढ़ लूं, ठीक है। तो यार सबसे पहले बता देता हूं यार, पहला लेक्चर है आज, तो जितने भी दोस्त हैं सब लोग स्टार्ट कर सकते हैं। यहां पे क्या क्या पढ़ेंगे, आज का हमारा टारगेट क्या है, तो टारगेट आपको बता देता हूं। टारगेट है हमारा, सबसे पहले हम देखेंगे बेसिक डेफिनेशंस। डेफिनेशंस यानी कि current क्या होता है सर, चार्ज क्या होता है, voltage क्या होता है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। तो क्या ये चीजें देख लेते हैं हम लोग, है ना। चार्ज क्या होता है, ये सारी डेफिनेशंस देखेंगे। इसके बाद केवीएल, केसीएल को भी बात करेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, किस तरह के एलिमेंट्स होते हैं, क्या क्या नेचर होता है उनका, ये सारी बातें करेंगे ही करेंगे हम लोग, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सर यार एक मेरे दिमाग में एक डाउट है। वेलकम, थैंक यू बेटा, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। तो सबसे पहले तो यार मेरे दिमाग में एक सबसे बड़ा डाउट ये है कि सर basic electrical पढ़ना क्यों है, ठीक है। तो एज ए electrical या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर, बहुत बेसिक से समझाऊंगा चीजों को, बहुत बेसिक से हम चलेंगे। सबसे पहले रीजन पता होना चाहिए हर चीज का क्यों। एज ए इंजीनियर अगर हम पढ़ रहे हैं, राधे राधे बेटा, हेलो, तो एज ए इंजीनियर हम लोगों को क्या क्या सीखना जरूरी है। तो सबसे पहले बेसिक इलेक्ट्रिकल्स क्यों पढ़ते हैं हम लोग, तो यहां पे देख बताता हूं मैं। देखो एज ए electrical या इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर, electrical या आपकी जो भी ब्रांच होगी, जनरली electrical होती है या इलेक्ट्रॉनिक्स, दो ब्रांच वाले बच्चे पढ़ते हैं इसको, ठीक है। और ये दोनों ब्रांच वाले, electrical हो चाहे electrical इलेक्ट्रॉनिक्स हो, आप अगर इसको देखोगे तो आपको दिखेगा कि सर एक इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है। जनरली किसकी बात हो रही है, इलेक्ट्रॉन की, ठीक है, इलेक्ट्रॉन। तो हमको पढ़ना क्या है, हमको पढ़ना है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स का कैसे फ्लो होता है, अब किस तरीके से फ्लो होता है, इसका जनरेशन क्या होता है, कैसे बनता है, तो वो बात बाद में करेंगे हम लोग। पर इलेक्ट्रॉन का फ्लो यानी कि current, ठीक है। और current का मतलब हो गया कि हमें बात करनी है कि सर्किटरी, ऐसी सर्किटरी यहां पे इलेक्ट्रॉन किस तरीके से, किस नेचर से फ्लो करता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? हाँ ना बोलो जल्दी। तो किस तरीके से फ्लो करता है, तो इसके लिए हमारे पास तीन तरह के एलिमेंट होते हैं जो पूरी दुनिया का नेचर शो करते हैं, ठीक है। अभी बाद में आगे चल के समझ में आएगा इलेक्ट्रिक सर्किट में कि यही एलिमेंट क्यों है, यही एलिमेंट क्यों है, तो ये सबसे पहले समझेंगे। तो अगर आपने देखा होगा थोड़ा बहुत electrical engineering, है ना, तो हमारा काम क्या है, थोड़ा सा सिलेबस डिफाइन कर देता हूं मैं कि इतनी सारी चीजें पढ़नी क्यों होती हैं सर। तो हमारा काम क्या है, हमारा काम है आर, एल और सी।
इस सर्किट की एनालिसिस करना। जनरली अगर मैं पूरी electrical engineering की बात करूं तो मेरा काम है इस सर्किट की एनालिसिस करना। हम्म, क्लास कब खत्म होगी? इतनी जल्दी? हाँ अभी आराम से होगी बेटा, अभी तो देखते चलो, अभी सीखने के लिए बहुत कुछ है। तो अगर मैं पढ़ूं इसको तो आपको यह पता है कि सर मुझे तीन तरह के एलिमेंट्स के सर्किट सॉल्व करने होते हैं नेटवर्क थ्योरी में, है ना। तो यहां पे आरएलसी सर्किट को मेरे को सॉल्व करना है। इसका मतलब मुझे क्या पढ़ना है सबसे पहले तो बेसिक्स। बेसिक्स में क्या पढ़ना है सर? बेसिक्स में पढ़ना है सबसे पहले ये एलिमेंट्स क्या होते हैं, ये एलिमेंट्स क्या होते हैं। इसके बाद सर इसमें मैं कुछ इनपुट दूंगा। इनपुट कैसे देते हैं सर? तो इनपुट देते हैं हम दो तरह के, कौन कौन से, voltage या current. तो यहां पे अगर मैं बात करूं तो यहां पे हम क्या देंगे, एक तो या तो voltage दे देंगे या फिर current देंगे, ठीक है, voltage देंगे या current देंगे। नोट्स बनाते चलना, नोट्स बनाते चलना। तो सर इसका मतलब मुझे बेसिक्स में voltage और current के बारे में भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, voltage और current के बारे में भी सर हिंदी में भी एक्सप्लेन कीजिए सर। हाँ बेटा हिंदी में ही कर रहा हूं, हिंदी में ही कर रहा हूं, परेशान मत हो। पर voltage और current को, मैं current को धारा तो नहीं बोलूंगा, इतना तो आप माने, ठीक है। तो यहां पे voltage और current, ठीक है, तो current और voltage में आपको इनपुट देना है। और अगर आपको थोड़ा बहुत, बहुत थोड़ा सा भी नॉलेज हो, बिल्कुल क्रैश कोर्स है ये, थोड़ा सा भी नॉलेज है तो आपको पता होना चाहिए कि इनपुट दो तरीके के होते हैं, एक होता है डीसी और एक होता है एसी, है ना। तो यानी कि डीसी और एसी दो तरह के इनपुट हैं। अब दो तरह के इनपुट का मतलब क्या हो गया? इसका मतलब सर मुझे जो इनपुट देना है या तो मैं डीसी की फॉर्म में दूंगा या एसी की फॉर्म में, है ना। तो डीसी की फॉर्म में दूंगा या एसी की फॉर्म में, इसका मतलब क्या हो गया, मुझे इन्हीं सर्किट्स की डीसी एनालिसिस करनी है, इनको डीसी में सीखना है और इन्हीं सर्किट्स को एसी में सीखना है। तो इतना काम मेरा है, इतना काम मेरा है सीखने का, है ना। और अगर मैं इतना सीख गया कि जब मैंने इनपुट दिया डीसी में तो मेरा आउटपुट क्या आएगा, इनपुट दिया एसी में तो मेरा आउटपुट क्या आएगा, तो हम क्या कह सकते हैं कि यार अब नेटवर्क थ्योरी आ गया है, अब नेटवर्क थ्योरी आ गया है। समझ में आ रही है बात? सर एक चीज और है, ट्रांजिएंट क्या होता है, थोड़ा सा बेसिक बेसिक सब चीजों का सीख लेते हैं ताकि हम लोगों को क्लैरिटी मिलती रहे। समझ में आ रही है? जय श्री राम, जय श्री राम। हम्म, आपकी राइटिंग बिल्कुल मेरी तरह है। अच्छा चलो ये बहुत अच्छी बात है। तो अगर आप देखोगे अब ट्रांजिएंट क्या होता है, आपने कभी, है ना, ट्रांजिएंट थोड़ा सा बताता हूं मैं आप लोगों को।
हम्म, ट्रांजिएंट अगर आप देखोगे, कभी बचपन में आपको याद हो जब ट्यूबलाइट हम चालू करते थे तो एकदम से ट्यूबलाइट जलती थी बंद होती थी, जलती थी बंद होती थी, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? ट्रांजिएंट। ये फ्लक्चुएशन जो आता है, ये फ्लक्चुएशन जो आ रहा है हमारे किसी भी लाइट में या किसी भी सर्किट में, पंखा होता है, पंखे का स्विच ऑन करते हैं, पहले धीरे धीरे चलता है, चलता है, चलता है, चलता है, फिर तेज होने लगता है, है ना। तो ये क्या है, इसको बोलते हैं ट्रांजिएंट। और ये फ्लक्चुएशन कब आता है, ये फ्लक्चुएशन कब आता है? जब हम एकदम से स्विच ऑन करें या स्विच ऑफ करें। समझ में आ रही है बात? यानी जनरल एकदम से हमने कोई भी इनपुट दिया, जैसे ही इनपुट देते हैं तो सर्किट हमारा क्या करता है, थोड़ा सा परेशान होता है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, थोड़ा सा परेशान होता है। तो यहां पे परेशानी जो चीज है वो चीज क्या होती है, ट्रांजिएंट। इसका मतलब जैसे ही आप सडन चेंज करते हो, किसी में भी सडन चेंज करते हो, तो सडन चेंज यानी कि इनपुट या voltage, इनपुट में या current में हम लोग सडन चेंज करते हैं तो हमारा इंस्टेंटली सडन चेंज करते ही जो रिस्पॉन्स आता है वो क्या होता है, ट्रांजिएंट। यानी कि अब आपको दो चीजें पढ़नी पड़ेंगी, डीसी ट्रांजिएंट। डीसी ट्रांजिएंट का मतलब क्या हो गया कि सर मैं जैसे ही इनपुट कनेक्ट करूं या जैसे ही इनपुट हटाऊं मेरा क्या होगा, सिस्टम ट्रांजिएंट में जाएगा। तो मेरे को ट्रांजिएंट सीखनी जरूरी है। और उसके बाद डीसी स्टडी स्टेट। अब सर स्टडी स्टेट क्या होती है, थोड़ा सा चीजों के बारे में समझ लें, है ना। तो स्टडी स्टेट होती है कि जैसे ही आपने पंखा ऑन किया, फैन ऑन किया, तो एकदम से वो चालू हुआ और कुछ देर बाद वो क्या हो गया, सेटल हो गया, ठीक है। तो सिस्टम जब सेटल हो जाता है कोई भी इनपुट की वजह से, कोई भी इनपुट की वजह से सिस्टम सेटल हो जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, स्टडी स्टेट। क्या बोलते हैं, स्टडी स्टेट। सेटलमेंट, सेटलमेंट हो जाए इसका मतलब क्या हो गया, स्टडी स्टेट। क्लियर हो रही है बात? यानी हमने एकदम से मेरे को आपने पुश किया तो मैं थोड़ा सा आगे चला और फिर मैं क्या हो गया, रुक गया, तो मैं क्या हो गया, सेटल हो गया। पहले मैं क्या था, सेटल था, ठीक है। जैसे ही आपने पुश दिया मुझे, मैं ट्रांजिएंट में आया, थोड़ी देर बाद मैं फिर से सेटल हो गया। तो इसका मतलब यह है कि ट्रांजिएंट कब आता है, जब हम स्विच ऑन करते हैं या ऑफ करते हैं तो ट्रांजिएंट आएगा, कुछ देर बाद सिस्टम सेटल हो जाएगा और ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगा, स्टडी स्टेट। बात सही है? ये बेटा दस दिन का है क्रैश कोर्स। इतनी चीजें पढ़ने के बाद आपको पढ़नी है थ्योरम्स। थ्योरम्स क्या है सर यार, थ्योरम्स भी बताइए तो थोड़ा सा। तो थ्योरम्स है आपका जो आपकी बात होती है कि सर शॉर्ट ट्रिक क्या होती है किसी भी सर्किट को सॉल्व करने के लिए, शॉर्ट ट्रिक ये हम कहां पढ़ते हैं, थ्योरम्स में, है ना। शॉर्ट ट्रिक्स मतलब सर जल्दी से जल्दी आंसर निकालना है, मैं कैसे निकालूं, या थ्योरम्स लगा दो। हर चीज का एक प्रॉपर सेंस है कि हमें क्यों लेना है। क्लियर है बात? और इसके बाद हम लोग देखेंगे इतना पढ़ने के बाद मैग्नेटिक सर्किट।
मैग्नेटिक सर्किट्स, ठीक है। तो इतनी चीजें अगर आप पढ़ लोगे तो आपको नेटवर्क थ्योरी में कोई भी इशू नहीं आएगा। मैग्नेटिक सर्किट हो गया, इंडक्टर, अकेला इंडक्टर एक पूरा ब्रह्मास्त्र है। तो इंडक्टर को पढ़ने के लिए हमारे पास पूरा एक चैप्टर है जिसको हम बोलते हैं magnetic circuit. Sir two port network, two port network बेटा आपके SSC JE में नहीं है, इसलिए यहां पे मैं नहीं कराऊंगा, पर जो भी बच्चे पेड पे हैं उन लोगों को मैं टू पोर्ट नेटवर्क भी पढ़ाऊंगा, पैसिव फिल्टर्स भी पढ़ाऊंगा, ऐसे टॉपिक्स जो आपके कुछ कुछ एग्जाम्स में आते हैं उनको भी हम पढ़ेंगे, पर वो यहां पे नहीं क्योंकि SSC JE में आपका टू पोर्ट नेटवर्क नहीं है, ठीक है। तो हम यहां पे नहीं देखेंगे। अब चलिए बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं। इतनी चीजें क्लियर हो चुकी हैं, है ना, कि सिलेबस क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है, रीजन क्लियर है। हाँ, थ्री फेज सर्किट अपन बाद में देखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, तो डेफिनेशंस में सबसे पहले मैं बात करता हूं व्हाट इज चार्ज। एक एक करके धीरे धीरे बात करेंगे। जितने लोग बिल्कुल बेसिक से हैं कि सर बिल्कुल भी नहीं आता है, है ना, वो लोग भी बकायदा इस चीज को समझेंगे। तो चार्ज क्या होता है सर, चार्ज क्या होता है? तो charge is the most basic unit of electric current. मैं लिख देता हूं, आप लोग नोट्स बनाते चलें। Most basic unit of electric current. Charge क्या होता है हमारा? Most basic unit of electric current. Electric current की सबसे बेसिक यूनिट है, है ना, चार्ज, आवेश। क्या बात है, क्या बात है पिंटू जी, बहुत ही बढ़िया। तो अगर चार्ज की बात करूं तो वन इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है? 1.6 इंटू टेन की power माइनस नाइनटीन कूलाम। और कूलाम क्या है? Coulomb is the unit of charge. Resonance पढ़ेंगे, बिल्कुल पढ़ेंगे इसी स्टडी स्टेट में, परेशान मत हो। जब मैं खत्म करूंगा ना पूरा सब्जेक्ट, तब आप कुछ भी ऐसा टॉपिक आपका नहीं होगा जो आप यूं कहो कि सर ये नहीं हुआ और इसके क्वेश्चन नहीं बन रहे। बस बने रहो और क्या करो, सीखते रहो, ठीक है। तो वन इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होगा? Minus one point six into ten की power माइनस नाइनटीन कूलाम। अब सर चार्ज होता क्या है, थोड़ी सी फीलिंग भी समझ लें। जनरली हमने आज तक किसी ने इलेक्ट्रिसिटी देखी है? जल्दी बताओ, किसी ने देखा है करंट कैसा है, दिखता कैसा है? तो नहीं देखा। voltage देखा है? नहीं देखा। ये कौन सी चीज है? ये फील करने वाली चीज है। अगर हाथ लगाओगे तो बता पाओगे कि सर है कुछ तो है यहां पे जिससे मुझे दूर रहना है, ठीक है। तो ये चीज जरूरी है। तो ये समझने के लिए, ये समझने के लिए बहुत जरूरी है कि हमें ये समझ में आए कि ये फीलिंग्स वाला सब्जेक्ट है, ये केवल फील होता है, दिखता नहीं है। तो चार्ज, सबसे छोटी फील को बोलते हैं चार्ज। सर सबसे छोटी फील का मतलब क्या हो गया? हम्म, मैं बताता हूं। जैसे हम कॉलेज जाते हैं तो एक हम जा रहे हैं, अब कुछ लोग ऐसे हैं वहां कॉलेज में जिनको देख के ऐसा लगता है कि बस यार ये दिख गया, दिन अच्छा हो गया, हम ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट होते हैं, है ना। अब अपने अपने दोस्तों का कोई नाम नहीं बताएगा इसमें, तो हम ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट होते हैं। ये क्या है आपका? पॉजिटिव चार्ज, आप उससे अट्रैक्ट हो रहे हो, ठीक है। कुछ ऐसे होते हैं जिनको देखते ही ऐसा लगता है कभी जिंदगी में बात नहीं की, पर देख के ऐसा लगता है एक रेपटा मारूं इसमें, हम्म, तो ये क्या है?
ये रिपेलिंग चार्ज है, इसको देख के मन करता है कि बस एक लगा दूं। तो ये जो फील हो रही है, जो आप फील ले रहे हो वो क्या है? That's known as a charge. इसको बोला जाता है चार्ज। बात क्लियर है? तो चार्ज कुछ नहीं है, ये केवल अट्रैक्शन और रिपल्शन का एक मेजरमेंट है, ठीक है। अब सर चार्ज है, ठीक है, ये तो समझ में आ गया। किसमें मेजर करते हैं सर? वन कूलाम में। किसमें मेजर करते हैं? कूलाम में। और वन कूलाम इक्वल टू कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए? वन कूलाम इक्वल टू चाहिए होता है सर मेरे को one upon one point six into ten की पावर नाइनटीन इलेक्ट्रॉन। यानी एक कूलाम चार्ज जनरेट करने के लिए मुझे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स चाहिए। और अगर आप इसकी वैल्यू निकालो तो आप निकाल सकते हो one by six into ten की पावर नाइनटीन इलेक्ट्रॉन्स। तो अगर कोई आपसे पूछेगा कि एक कूलाम चार्ज के लिए, एक कूलाम चार्ज के लिए आपका, है ना, कितने इलेक्ट्रॉन आपको चाहिए, तो आप क्या कहोगे? सर एक, एक इलेक्ट्रॉन में इतना चार्ज है तो एक कूलाम चार्ज के लिए मुझे कितना चाहिए, इसको डिवाइड कर दूं सर मैं, और जैसे ही मैं डिवाइड करूंगा मेरी वैल्यू आ जाएगी one by six to ten की पावर इंटू नाइनटीन, और इसको बोला जाता है एक कूलाम चार्ज। तो अब अपने दिमाग में एक चीज सेट हो गई है, अपने दिमाग में, बहुत बढ़िया अमित जी, बहुत शानदार, ऐसी जवाब देते रहो, ठीक है। तो अपने दिमाग में एक बात सेट हो गई है कि सर एक कूलाम चार्ज इतना बड़ा होता है कि इलेक्ट्रॉन्स की कितनी नेचर चाहिए, अप्रोक्सीमेटली टेन की पावर नाइनटीन, इतने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए एक कूलाम चार्ज को जनरेट करने के लिए। बात सही है, बात सही है। अब सर थोड़ी सी आगे बात करते हैं, है ना, और थोड़ा सा दिमाग में थोड़ा सा सोचना भी है इसको, ठीक है। मैं केवल फीलिंग्स के साथ बात करूंगा, मुझे नहीं पता कि नेटवर्क थ्योरी क्या, क्या कहते हैं, लिख के कैसे सॉल्व करते हैं। मैं बात करूंगा कि देख के समझ में आए कि आंसर कैसे बनाना है, ठीक है। नेक्स्ट सब्जेक्ट कौन सा होगा, हम्म, चलो वो तो देख लेंगे। तो नेक्स्ट बात है सर, current क्या होती है? जितने लोगों को पता है जल्दी से मुझे बताए व्हाट इज current. तो current क्या होती है सर? current बोलते हैं हम लोग फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन। सही लिख रहा हूं क्या, मुझे पहले बता देना जल्दी से। Flow of electron is known as current. धारा, धारा क्या होती है आपकी? Flow of electron. पर मेरे दिमाग में अब एक बहुत अच्छी बात आई यार, मुझे समझ में नहीं आया, जितने भी दोस्त हैं मुझे प्लीज क्लियर करो, थोड़ा सा मैं समझने की कोशिश कर रहा हूं। मान के चलो एक मेटल है, ठीक है, मान के चलो एक मेटल है, मेटल है, और अगर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ी हुई है, ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, अगर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ी हुई है, जो लोग मुझसे पहले पढ़े हुए हैं वो पहले लिख देंगे आंसर कि सर ऐसा ऐसा होना है, है ना। पर चलो, अगर आपने फिजिक्स पढ़ी है तो हमको पता है कि मेटल में हमेशा फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, मेटल में हमेशा फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसका मतलब यहां पे बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जल्दी हाँ ना बोलो। फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और अगर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो यह भी हमको सिखाया गया है कि सर फ्री इलेक्ट्रॉन्स तो घूमता है, वो तो फ्रीली मूव करता है, वो तो आराम से घूमता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मुझे फ्री कर दिया जाए तो मैं भी किसी दोस्त के साथ घूमने जाऊंगा, है ना। तो फ्री इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं सभी और ये सब मूव कर रहे हैं। अगर मूव कर रहे हैं तो अगर मैं इस पे अमीटर लगाऊं, अमीटर क्या होता है जल्दी मुझे बताओ। अमीटर होता है जो धारा को मेजर करता है। बस मेरे को करंट का हिंदी आता है, है ना, तो जो करंट को मेजर करता है वो होता है अमीटर। तो अब जल्दी से बताओ मुझे कि ये एक वायर है, एक सिंपल वायर है मेटल का, अगर मैं इसमें करंट मेजर करूं तो कितनी दिखेगी मुझे, कितनी दिखेगी जल्दी से बताओ, कॉमन सेंस से बताना, कॉमन सेंस से। अगर एक वायर है और इसमें करंट मेजर करूं तो कितनी दिखेगी कॉमन सेंस से? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जीरो। सर जीरो करंट दिखेगी, इसका मतलब ये सारे इलेक्ट्रॉन्स मूव तो कर रहे हैं, ये सारे इलेक्ट्रॉन्स मूव तो कर रहे हैं, पर करंट नहीं है, करंट नहीं है। इसका मतलब सर ये डेफिनेशन पूरी तरह सही नहीं है। Flow of electron is not a current. Flow of electron, electron flow हो रहा है सर, फ्री इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है, पर करंट जनरेट नहीं हो रहा है। और करंट जनरेट नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है समझते हैं थोड़ा सा। सर ये मेरी कोई भी एक पॉइंट पे बात करता हूं मैं, ठीक है, कोई भी एक पॉइंट पे बात करते हैं। तो यहां पे अगर मैं बात करूं तो सारे के सारे फ्री हैं। अब आप सारे फ्री हो तो कुछ मूवी जाएंगे, कुछ गार्डन जाएंगे, कुछ कहीं और जाएंगे, है ना, तो सब फ्री हैं। और सारे फ्री हैं तो सब अपनी अपनी डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं। अब सब अपनी अपनी डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं, इसका मतलब कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर गए, उन्होंने यहां पे एक करंट जनरेट की I one. कुछ इलेक्ट्रॉन इधर फ्लो करे तो उन्होंने करंट जनरेट की आई टू। कुछ इलेक्ट्रॉन इधर गए, उन्होंने करंट जनरेट की I three. और कुछ इलेक्ट्रॉन इधर गए तो मान के चलो उन्होंने करंट जनरेट की आई फोर। बात सही है? डेफिनेशन समझेंगे, डेफिनेशन समझेंगे, है ना, डेफिनेशन आराम से समझेंगे कि मैथमेटिकल डेफिनेशंस, मैथमेटिकल डेफिनेशंस आराम से समझ लेंगे, कोई टेंशन मत लो। अगर मैं इन सब करंट का सम करूं तो आपको दिखेगा कि ये सब एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। क्या करेंगे? कैंसिल आउट, काट देंगे। और अगर काट दिया तो ये क्या हो गया, सिग्मा आई। अगर मैं इन सारी करंट का, जितने इलेक्ट्रॉन सब अपनी अपनी डायरेक्शन में फ्लो करेंगे तो सारी करंट का सम कितना होगा, सारी करंट का सम होगा सर जीरो। सारी करंट का सम कितना होगा, जीरो। बात क्लियर हो रही है? बात क्लियर हो रही है? सारी करंट का सम कितना है, जीरो। अब सर यार एक चीज बताओ, तो इसको इस मतलब करंट कैसे फ्लो कराऊं मैं? तो करंट फ्लो कराने के लिए मुझे यह चाहिए कि आप लोग जो गार्डन में था, जो आपका मूवी देखने गया था, जो कहीं भी गया था, उन सबको सर ने मैसेज किया कि मैं सेशनल के नंबर काट दूंगा अगर पांच मिनट के अंदर सब ऑफिस वो क्लास में नहीं आए तो।
बात कर रही है सेशनल के नंबर, यानी कि एक फोर्स लगाया, एक सर ने क्या किया, एक फोर्स लगाया और आप सबसे कहा कि क्लास में आओ, तो सबकी डायरेक्शन कहां पे हो गई, क्लास के लिए। इसका मतलब अगर मुझे इस करंट को पूरे को जीरो नहीं करना, मुझे करंट देखनी है, तो मैं क्या चाहता हूं कि अगर ये सारे इलेक्ट्रॉन्स एक ही डायरेक्शन में फ्लो करें, ये सारे इलेक्ट्रॉन्स अगर एक ही डायरेक्शन में फ्लो करेंगे तो इन सबका सम एक ही डायरेक्शन में आएगा, और जब सबका सम एक ही डायरेक्शन में आएगा तो उसका क्या होगा, करंट अब नॉट इक्वल टू जीरो। तो पहली डेफिनेशन जो हम लोग क्लियर करेंगे वो क्या है कि यहां पे इलेक्ट्रॉन जो करंट होती है, जो हमारी करंट होती है उसकी डेफिनेशन लिखता हूं मैं पहले। जो करंट होती है वो होती है the flow of electron in a particular direction is known as current. Flow of electron in a particular direction is known as current. याद रहेगी। अब सिर्फ पर्टिकुलर लगाना बहुत जरूरी है क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं और किसी को भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में भेजने के लिए, एक फिक्स डायरेक्शन में भेजने के लिए हमें क्या चाहिए, फिक्स डायरेक्शन में भेजने के लिए हमें चाहिए फोर्स। क्या चाहिए, फोर्स। तो फोर्स की बात बाद में करेंगे, पर इसकी एक मैथमेटिकल डेफिनेशन होती है, the rate of change, rate of change of charge is, इसको बोलते हैं mathematical definition known as current, है ना। टाइम रेट भी बोल सकते हो आप लोग, टाइम रेट ऑफ चेंज। इसका मतलब sir time rate of change, अगर किसी भी जगह पे इलेक्ट्रॉन का रेट ऑफ चेंज आ रहा है, रेट ऑफ चेंज यानी टाइम के साथ वो आगे बढ़ रहा है, तो हम उसको क्या बोलते हैं, करंट बोलते हैं। टाइम के साथ अगर कोई भी चीज आगे बढ़ रही है तो हम उसको क्या बोलेंगे, करंट बोलेंगे। बात सही है, बात सही है। इसका मतलब सर करंट होती क्या है, सर करंट होती है time rate of change of charge. Charge अगर टाइम के साथ चेंज करे, और वो कब करेगा, जब हम फोर्स लगाएंगे, यानी measured in coulomb per second. और कूलाम पर सेकेंड को हम लोग क्या बोलते हैं, जल्दी बताओ, एम्पियर। कूलाम पर सेकेंड को क्या बोला जाता है, एम्पियर। बात कर सकते हैं, समझ सकते हैं, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आप स्केलर बोल सकते हो, वैसे टेंजर होती है, पर इतना बेसिक में इतना अंदर नहीं जाना है, है ना, इतना अंदर नहीं जाना है हमें। बात सही। तो सर करंट तो आ गई समझ में, करंट तो समझ में आ गई कि सर करंट क्या होती है, फ्लो कराने के लिए हमें एक डायरेक्शन में सारे इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो कराना होता है, ठीक है। अब सर फ्लो कराना है, इसका मतलब मेरे को क्या चाहिए, मेरे को एक फोर्स चाहिए। That force is known as electromotive force.
इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। अब आपको ईएमएफ का नाम समझ में आ रहा होगा, अब आपको यह समझ में आ रहा होगा इसको ईएमएफ क्यों बोलते हैं, है ना, इसको ईएमएफ क्यों बोलते हैं। इलेक्ट्रॉन को मोशन में लाना वाला एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगाना है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो कराने के लिए जो फोर्स चाहिए उस फोर्स को बोला जाता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जिसको आप लोग voltage के नाम से भी जानते हो। इसका घर का नाम है voltage, है ना, इसका घर का नाम है voltage, और उसके दोस्त बोलते हैं इसको पोटेंशियल डिफरेंस। तो इसके तीन नाम हैं, तीन नाम है इसके, voltage, पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। बात सही है? हम्म, हाँ, राइटिंग मेरी अच्छी है, समझ में आ रही है राइटिंग में तो किसी को ऐसा नहीं है कि नहीं सर, है ना, ये शब्द क्या लिखा है। अरे सारी चीजें आराम सब देखेंगे, सब देखेंगे, परेशान मत हो। मेरी चीज खत्म होने दो, उसके बाद आपको कोई भी ऐसा चीज ऐसी दिखेगी ही नहीं जो छूटी है, जो आप कहोगे सर ये तो समझ पता नहीं है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या voltage, सर voltage क्या होता है? अरे सारी बातें अभी सारी कहानियाँ हैं मेरी, आराम आराम से सुनते चलो बस, है ना। एक बहुत ही अच्छी कहानी चल रही है जिसको आपको सुनते चलना है और आपको बस ये देखना है कि भाई साहब क्या चल रहा है बस। और ये जितना कन्वेंशनल current है, नेचुरल current, ये सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएँगे। हम्म, हैंड राइटिंग की क्लास लगाना पड़ेगा, मैं सारी क्लास दूँगा, टेंशन मत लो, है ना, अभी बहुत सारी क्लास भी लगाऊँगा मैं। चलिए तो सर टू मूव लिख देता हूँ मैं पहले तो, to move electron in particular direction we need some force, some force is, सब लोग अपने नोट्स बनाते चलेंगे ताकि आपको रिवीजन पे कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है। Some force is required, required. This force, this force is known as electro, अब इतनी बड़ी डेफिनेशन मैं फिर से नहीं लिख रहा, ईएमएफ और voltage. इलेक्ट्रॉन को मोशन में लाने वाले फोर्स को बोला जाता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, हम्म, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, और इसको बोलते हैं आप voltage. इसको क्या बोलते हैं? Voltage. हिंदी में नोट्स विकास है, हिंदी में आप है ना इसको समझ सकते हो बच्चा, मैं पूरा हिंदी में ही बता रहा हूँ, ठीक है। जो टर्म्स हैं, टेक्निकल टर्म्स हैं, वो मैं इंग्लिश में ही बोलूँगा, इसके अलावा मैं सब कुछ हिंदी में बता रहा हूँ, तो परेशान मत हो, हम्म, और इसके हिंदी को, हाँ इसको मैं हिंदी में कन्वर्ट करा के आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, जो कि आप लोगों को शायद मेरे हिसाब से आपको लिंक शेयर कर दी गई होगी। आ, क्या कहते हैं, एक गूगल फॉर्म भी है आपके साथ जो आप यूज कर सकते हो, आप भर सकते हो, जिसमें आपकी प्रिपरेशन की स्ट्रेटजीज आप बता सकते हो कि क्या चाहिए आपको और एक्स्ट्रा। इसके अलावा मेरी टेलीग्राम चैनल भी होगा वहां पे, तो वहां डिस्क्रिप्शन में उसको भी ज्वाइन कर लेना ताकि आपको नोट्स ये मिलते रहें, ठीक है। हम्म, मेंटेन पीडी, ठीक है। तो ये है आपका इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। सर अगर मैं फोर्स लगा दूं, अब समझना, और यहां से अभी बहुत सारी नई नई चीजें दिमाग में आएंगी, नई नई चीजें सुनने मिलेंगी जो शायद आपने कभी नहीं सुनी हो, ठीक है। हाँ इंग्लिश में तो लिखा रहा हूं ना सर। यहां पे मैंने एक पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, मान के चलो ये एक मेटल था, यहां पे मैंने लगा दिया फोर्स, हम्म, यहां पे मैंने लगा दिया फोर्स, ठीक है। अब जैसे ही मैंने फोर्स लगाया तो इसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे सर, यहां पे ये पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहां नेगेटिव चार्ज आएगा। बच्चा डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगी, डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगी, है ना, तो वो देख लेंगे। जैसे ही मैंने फोर्स लगाया सर, तो फोर्स लगाने की वजह से सारे इलेक्ट्रॉन्स कहां भागेंगे सर, सारे इलेक्ट्रॉन्स इस फील्ड की वजह से भागेंगे पॉजिटिव की साइड, सारे इलेक्ट्रॉन्स फील्ड की वजह से भागेंगे पॉजिटिव की साइड, ठीक है। और जैसे ही पॉजिटिव की साइड भागेंगे, एक बार बता दो यार क्या रिप्लाई देना है मुझे, मैंने देख नहीं पाया कितने टाइम क्लास होगा। अच्छा यार दो से ढाई घंटे, दो से ढाई घंटे, जब आप थक जाओगे और मैं थक जाऊंगा, है ना, तब हम क्लास बंद कर लेंगे, क्योंकि पढ़ना तो आप ही लोगों को है। क्लियर है बात? हम्म हम्म ठीक है। तो अब जैसे ही मैंने पोटेंशियल डिफरेंस लगाया, जैसे ही मैंने voltage लगाया, इस voltage की वजह से सारे इलेक्ट्रॉन इधर भागेंगे, कोई दिक्कत यहां पे? और सर मैंने पढ़ा है, अगर नहीं भी पढ़ा तो कोई बात नहीं है, पर मैंने पढ़ा है कि सर जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन भागता है current उससे अपोजिट डायरेक्शन में भागती है। यार ऐसा क्यों है? ये तो बहुत ही गलत बात हो गई, चीटिंग हो गई। हम्म, ये तो बहुत चीटिंग है सर कि इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में भाग रहा है और current इस डायरेक्शन में। हम्म, ये सिखाया तो है, ठीक है, पर क्यों भागता है ऐसा यार, ऐसा क्यों होता है? चलो देखते हैं, इसकी बात करेंगे। तो ये current जो भाग रही है, इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में भाग रहा है और current इस डायरेक्शन में, तो इसका क्या हुआ, दिक्कत हुई कि देखो current किसी ने देखी नहीं थी। तो जब एक बहुत बड़े आदमी, जैसे आपके सबके एक आइडल होंगे, है ना, जिंदगी में, जिसको आप फॉलो करते होंगे, तो ऐसे ही पुराने जमाने में जब current की रिसर्च हो रही थी, current निकाली जा रही थी, हम्म, current निकाली जा रही थी, पूरी कहानी सुनो अच्छा लगेगा सुनने में, समझ में आएगा। तो current निकाली जा रही थी तो एक बड़े साइंटिस्ट थे जिनका नाम था बेंजामिन फ्रैंकलिन। क्या नाम था? बेंजामिन फ्रैंकलिन। इन्होंने, फ्रैंकलिन ने कहा कि यार एक काम करूं, मैं पढ़ाई कर रहा हूं current की, मैं सीख रहा हूं current निकालना, हम्म, और इन्होंने एक दिन सबको बुलाया, सारे साइंटिस्टों को दुनिया में, और उन्होंने कहा कि चलो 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 आओ आओ, नई चीज बताऊं, नई चीज बताऊं, नई चीज बताऊं। तो सारे आ गए कि हाँ भाई बेंजामिन साहब ने बुलाया, कुछ नई चीज बताएंगे। तो यहां पे उन्होंने जैसे ही बताया कि नई चीज बताऊं, तो उन्होंने क्या बताया, उन्होंने कहा कि देखो एक नई चीज सीखी है मैंने। उन्होंने कहा कि जो current फ्लो होती है ना, वो पॉजिटिव से नेगेटिव की डायरेक्शन में ऐसे करके फ्लो होती है।
उन्होंने बता दिया। अब उन्होंने बता दिया, अब ठीक है, सबने साइंटिस्ट ने कहा भाई साहब मजा आ गया, अब तो करंट की डायरेक्शन मिल गई, अब काम करने में मजा आएगा, अब रिसर्च करने में मजा आएगा। और रिसर्च करने में मजा आया तो उन्होंने सालों बीत गई, सब लोगों ने कहा कि भाई बेंजामिन साहब ने करंट बताई है, इसी करंट पे हम सब रिसर्च करेंगे। तो सारे लोगों ने क्या किया, अपनी अपनी डिवाइसेस, अपने अपने सर्किट, नई नई चीजें बनाना शुरू कर दी। किस करंट पे? इस करंट पे। पर वहां पे कुछ लोग ऐसे थे जो पीछे बैठते थे, जिनने कहा था कि पापा ने सिखाया है, जो चीज देखी नहीं वो मानूंगा नहीं, जो खुद नहीं चेक करी वो तब तक नहीं मानूंगा। तो वहां पे क्या हुआ कि कुछ साइंटिस्ट ऐसे थे, उन्होंने कहा कि भाई ऐसे तो नहीं चलेगा, हम भी चेक करके देखेंगे एक बार कि करंट कैसी है। और कुछ सालों बाद उनको पता पड़ा कि भाई साहब बेंजामिन साहब तो करंट की डायरेक्शन उल्टी दे गए, उन्होंने जो करंट की डायरेक्शन बताई वो तो उल्टी आ गई, है ना। और जैसे ही करंट की डायरेक्शन उल्टी आई तो उन्होंने सबको फिर बुलाया, आओ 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 आओ, बेंजामिन साहब की गलती बताएं, बेंजामिन साहब की गलती बताएं। तो बेंजामिन साहब की गलती बताई उनने। अब उन्होंने बताया, उनने प्रॉपर प्रूफ करके बताया, ठीक है, और वो थोड़ा प्रूफ सब सही है, है ना, तो वो बात बात की बात है, ठीक है। हम्म, तो यहां पे सबको बताया, उनने कहा कि भाई है ना, ये समझो इतने बड़े बड़े साइंटिस्ट हो गए हो तुम लोग, तुमको बचपन से कोई सिखा रहा है कि the flow of electron in a particular direction is known as current. तुमको जब बचपन से कोई सिखा रहा है कि इलेक्ट्रॉन को पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो कराने पे करंट मिलती है, तो ये अपोजिट करंट क्यों ले रहे हो? जब उन्होंने ये कहा तो सारे साइंटिस्ट हो गए घबरा, सारे साइंटिस्टों के दिल पे आ गए हाथ। क्यों आ गए? कि सारी रिसर्च खराब होने वाली है, जिसने करंट ही गलत ले ली वो सारी चीजें सही कैसे हो सकती हैं आगे की। तो यहां से क्या हुआ, यहां से क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि सारे साइंटिस्ट या तो गलत या करंट सही माने। अब दोनों की गलती बनाने के लिए कि यार एक काम करते हैं कि सर यार है ना, ऐसे तो नहीं मानेंगे यार, हमने बहुत मेहनत की है, 30-35 साल बाद तुम बोल रहे हो आगे चल के कि यार ये तो करंट है गलत है, ऐसे थोड़ी होता है, चीटिंग है ये तो। हम्म, तो वहां पे चीटिंग के बाद ये कंफर्म किया गया कि यार एक काम करते हैं, आप जो बोल रहे हो, जो नए साइंटिस्टों ने बोला, उनने बोला आप जो बोल रहे हो बिल्कुल सही है, अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है तो हम करंट इसी डायरेक्शन में बोलेंगे, बिल्कुल सही बात है ये, ये बिल्कुल सही बात है कि करंट भी इसी डायरेक्शन में होगी। पर देखो काम बात ऐसी है कि हमने इसी डायरेक्शन की वजह से बात की है और हमने इसी डायरेक्शन को पढ़ा है। हम्म, हमने क्या किया है, इसी डायरेक्शन के हिसाब से सारी रिसर्च की है, तो अब तुम जो भी सिखाओ करंट तो हम यही मानेंगे, हम्म, करंट हम यही मानेंगे। और यहां से सीन हो गया चेंज, यहां से दो करंट आई जिंदगी में, पहली को बोला गया नेचुरल करंट। क्या बोला गया? नेचुरल करंट, यानी जो डायरेक्शन के हिसाब से सही है, जो रियलिटी में करंट है उसको बोलते हैं हम लोग नेचुरल करंट।
जो रियलिटी के हिसाब से सही है इसको बोला जाता है, है ना, नेचुरल current. क्या बोलते हैं? नेचुरल current, ठीक है। और जो current आपकी ये वाली है जो अपोजिट डायरेक्शन में, हम्म, जो अपोजिट डायरेक्शन में है, इसको बोलते हैं हम लोग कन्वेंशनल current. क्या बोलते हैं? Conventional current. यानी कि अब यहां पे दो चीजें आ गई, एक आ गई नेचुरल current और एक आ गई कन्वेंशनल current. बात सही है? बात क्लियर हो रही है सबको? क्या समझ में नहीं आ रहा भाई, ये बता दो। हम्म, तो दो तरह की current है, दो तरह की current है यहां पे, कि एक होती है कन्वेंशनल current और एक होती है नेचुरल current. नेचुरल current वो है जो कि आपकी इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन में फ्लो होती है, जो इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन में फ्लो होती है, जो इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन में जाती है, उसको बोलते हैं हम लोग नेचुरल current, ठीक है। और जो अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होती है उसको क्या बोला जाता है? कन्वेंशनल current. क्या बोला जाता है? Conventional current. क्लियर करते चलना, क्लियर करते चलना मुझे, है ना। जो कन्वेंशनल के लिए यूज की जाती है, हम लोग जो मैथमेटिकली यूज करते हैं, जो मैथमेटिकली यूज कर रहा हूं मैं, जो अपने सर्किट्स में यूज करूंगा, मैं जितनी भी चीजें पढ़ूंगा वो मैं कौन सी current से पढ़ूंगा? कन्वेंशनल current से, इस वाली current से पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। और ये current कौन सी होगी? अपोजिट। तो इसका मतलब यह है कि कभी कोई पूछ ले कि नेचुरल current क्या होती है, नेचुरल जो रियल में फ्लो होती है, जो सच में फ्लो होती है, जो कि इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन में, और जो अपोजिट डायरेक्शन में वो केवल हम लोग मैथमेटिकली यूज करते हैं, मैथ से यूज करते हैं केवल। बात सही है? हाँ ना बोलो। कितने लोगों को क्लियर हुई दोनों कंसेप्ट, कन्वेंशनल current का और नेचुरल current का? और जिसको भी बेटा दिक्कत, जो भी इशू हो रहा है ना, वो मुझे प्लीज आप लोग बताएं कि क्या चीज क्लियर नहीं हुई, तो आपको मैं वो चीज क्लियर करता चलूंगा, ठीक है। हम्म, चलिए, तो ये होती है आपकी कन्वेंशनल। और सर न्यूट्रल क्यों नहीं यूज करते? न्यूट्रल तो यार न्यूट्रल होता है ना, इसमें यहां पे वो बात नहीं करेंगे हम लोग, उसकी अर्थिंग की बात में बात करेंगे, ठीक है। तो ये होती है। अब एक चीज और समझ में आती है यहां से, इतनी बात समझ में आई, voltage समझ में आया। अब सर ये voltage, हम्म बिल्कुल, हाँ तो ऐसा ही होता है, याद कर लो जिंदगी में, बचपन से हम लोग जो सीख रहे हैं, याद है पहले पहले दूसरे क्लास में थे तब ये बोला जाता था कि भाई वोल्ट क्या कहते हैं, सूरज उगता है सूरज डूबता है। जब हम कंफर्टेबल हुए इस चीज से कि सूरज उगता है सूरज डूबता है, तब हमें किसी ने आके बोला नहीं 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 नहीं, सूरज नहीं उगता, पृथ्वी घूमती है। तो समय के साथ हमें सब चीजें सही करनी है, समय के साथ हमें सब चीजें सही करनी है, ठीक है। बात सही है।
ठीक है, बात सही है। और जितने भी चीजें हैं ये आपके मैसेज पढ़ के जो भी आपके क्वेश्चन है, जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, इन लोगों को मैं ना इनको पूरी चीजें क्लियर कर दूंगा बाद में, है ना। अब चलो यहां पे बात हो गई, यानी सर voltage क्या कराता है? voltage कराता है आपको फोर्स। voltage क्या कराता है? काम कराता है। क्या कराता है? काम कराता है। किनसे? इलेक्ट्रॉन से। इलेक्ट्रॉन से क्या काम कराता है कि तुम फ्लो करो, current जनरेट चाहिए, ठीक है। तो voltage होता है आपका mathematically change in energy with respect to at charge. Charge पे, चार्ज पे हमने जो फोर्स लगाया उसको बोला जाता है voltage, ठीक है, उसको बोला जाता है voltage. और अगर आप voltage की यूनिट देखोगे तो that is joule per coulomb. और ये यूनिट्स बहुत अच्छे से समझें क्योंकि आपके पेपर में सीधे सीधे आएंगी, आपके पेपर में सीधे सीधे आएंगी। सर एक बार current वाला रिपीट कर दीजिए। जॉय, current दो तरह की है, है ना। इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ्लो होगा, पॉजिटिव की वजह से इस डायरेक्शन में जाएगा। अगर current इस डायरेक्शन में बोलते हैं तो उसको बोलते हैं एक नेचुरल current. पर हम जो मैथ्स में यूज करते हैं वो कन्वेंशनल current बोली जाती है। और कन्वेंशनल current का मतलब होता है जो मैथमेटिकली यूज करूंगा मैं, जो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, जो सर्किट सॉल्व करने के लिए जो current यूज करते हैं उसको कन्वेंशनल current बोलते हैं। और ये अपोजिट होती है, ठीक है, अपोजिट होती है। ये ओमेगा नहीं है, W है एनर्जी, W है ये, इसको मैं D भी बोल सकता हूं, एनर्जी, एनर्जी। और Q है आपका चार्ज, चार्ज, ठीक है। तो अगर आप एक्सटर्नल फोर्स दे रहे हो किसी पे, हम्म, एक्सटर्नल फोर्स दे रहे हो किसी पे, तो आप उसकी वजह से काम होगा। वर्क, वर्क का मतलब एनर्जी होती है, ठीक है, वर्क का मतलब एनर्जी होती है। तो जल्दी से मेरे को बता दो पहले तो सब चीजें क्लियर हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। ऐसा तो नहीं लग रहा कि सर है ना बहुत सारी चीजें ऊपर से निकल गई। हम्म, बहुत जल्दी पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं वैसे मैं, हम्म, वैसे मैं और आराम से पढ़ाता हूं। तो यहां पे एनर्जी चार्ज, एनर्जी चार्ज, इसका मतलब अब मेरे पास एक एनर्जी का भी फॉर्मूला है कि अगर मुझसे कोई पूछे कि voltage की वजह से मुझे एनर्जी कितनी मिलती है, तो अब मैं बोल सकता हूं Q इंटू वी। इस voltage की वजह से मुझे जो एनर्जी मिलती है इसको बोला जाता है Q इंटू वी। तो ये हमेशा याद रखोगे। और Q इंटू वी, इसका मतलब मैं एक्सटर्नल फोर्स दे रहा हूं, हम्म, बाहर से फोर्स दे रहा हूं, सही बात है। voltage current फ्लो कराने के लिए क्या दे रहे हैं? बाहर से फोर्स। तो इसको आप पोटेंशियल एनर्जी भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? एनर्जी दो तरह की होती है, मालूम है ना, एक काइनेटिक एनर्जी और एक पोटेंशियल एनर्जी। तो इसको आप पोटेंशियल एनर्जी भी बोल सकते हो। क्यों? क्योंकि ये हम बाहर से प्रोवाइड कर रहे हैं। क्या कहते हो, सही बात है?
चलिए, तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है Q into V, voltage multiply with charge, voltage multiply with charge. तो सर इतना तो हो गया, समझ में आ गया, voltage भी समझ में आ गया, ठीक है। नेक्स्ट टर्म है एनर्जी। अब एनर्जी की बात आई है तो एनर्जी की बात ही कर लें, एनर्जी, ठीक है। अब एनर्जी क्या होती है, अगर मैं आपसे पूछूं, एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, जल्दी बताना मुझे, बस जल्दी से बताना, ठीक है। और आपको एक साथ में आपके एक क्वेश्चन भी दे देता हूं मैं साथ में। वन कैलोरी इक्वल टू होता है 4.18 जूल, ठीक है। तो ये याद रखना, वन कैलोरी इक्वल टू 4.18 जूल। अब एक चीज बताओ, सब बहुत सिंपल चीज पूछ रहा हूं, समझ में आएगा power का कंसेप्ट, बेसिक power का कंसेप्ट समझ में आएगा, है ना। जल्दी से ये बताओ एनर्जी। अब मैं आपसे कहूं, अब मैं आपसे कहूं कि आपने ब्रेकफास्ट किया, ब्रेकफास्ट में आपने 100 कैलोरी एनर्जी ली, ठीक है। फिर आपने लंच किया, लंच में आपने 200 कैलोरी एनर्जी ली, फिर आपने डिनर किया, डिनर में 200 कैलोरी एनर्जी ली। जल्दी से बोलो मैंने टोटल एनर्जी कितनी ली, टोटल एनर्जी कितनी ली? एनर्जी क्या होती है? कैपेसिटी टू डूइंग वर्क, बिल्कुल सही बात है, है ना, कैपेसिटी टू डूइंग वर्क। पर जल्दी से मुझे यह बताओ कि मैंने कितनी एनर्जी टोटल ली, जल्दी सारे लोग, सारे लोग, अभी देखो नई चीज, नई चीज सिखाऊं। टोटल एनर्जी कितनी गेन की है? क्या मैंने, क्या मैंने, क्या मैंने आप लोगों से यह पूछा था क्या एक दिन में, क्या मैंने आप लोगों से पूछा था कि एक दिन में एनर्जी कितनी ली? अरे हाँ यार ठीक है, लिखने पे है, लिखने पे। तो जल्दी से ये बोलो, मैंने आपसे कितने लोगों, मैंने आपसे ये पूछा था क्या कि एक दिन में कितनी एनर्जी ली? नहीं। इसका मतलब ये है कि ये हो गया धोखा, है ना, ये हो गया धोखा। आपने जो एनर्जी ली है, आपने जो एनर्जी ली है वो एक दिन की ली है। इसका मतलब एनर्जी हमेशा क्या होता है, फंक्शन ऑफ टाइम। टाइम के साथ में एनर्जी बदलती है। मैंने कहा तीन दिन में कितनी ली, अब आप बता सकते हो कि सर तीन दिन में ली, एक दिन में मैंने ली है 500 कैलोरी, तो तीन दिन में ली मैंने 1500 कैलोरी, तीन दिन में ली 1500 कैलोरी। इसका मतलब एनर्जी बताने के लिए, एनर्जी बताने के लिए आपको क्या चाहिए है सर? ईएमएफ। बेटा अंकित, ईएमएफ होता है voltage, ठीक है, और voltage किसी को इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने के लिए जो फोर्स चाहिए उसको बोलते हैं ईएमएफ, ठीक है। हम्म बिल्कुल। तो यहां पे टाइम के साथ क्या हो रही है, एनर्जी बदलती है। एनर्जी क्या होती है, चेंज होती है। इसका मतलब यह है कि सर अगर जब भी एनर्जी की बात होगी मुझे क्या चाहिए, सामने टाइम भी चाहिए, साथ में, साथ में क्या चाहिए, समय, कि कितने टाइम में मैंने इतनी एनर्जी गेन किया, कितने टाइम में ये एनर्जी रिलीज की। बात सही है, हाँ ना बोलो।
तो यहां से कंसेप्ट आया कि नहीं यार एनर्जी तो बार बार दिक्कत यह है कि एनर्जी के साथ में टाइम बताना पड़ रहा है, तो एनर्जी के साथ में टाइम बताना पड़ रहा है, इसका मतलब यह है कि मुझे एक नया टर्म चाहिए जिसमें मैं एक चीज बताऊं और सारी चीजें क्लियर हो जाएं। तो यहां से आया टर्म power. Power, तो power क्या होता है? The time rate, the time rate of change of energy is known as. इसका मतलब आपको यह तो समझ में आ गया होगा कि power क्या एक एनर्जी है, power क्या है, एक एनर्जी है, पर यहां पे बस power को क्यों लिखा गया, क्योंकि ये हमें एक सिंगल यूनिट में बता देती है एनर्जी, सिंगल यूनिट में। यानी कि अगर मुझसे किसी ने बोल दिया, हम्म, अगर किसी ने मुझे बोल दिया, यानी इसकी यूनिट क्या होगी, जूल पर सेकंड, और जूल पर सेकंड को हम लोग वॉट भी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं, वॉट भी बोल देते हैं। यानी कि अगर मुझसे किसी ने कहा कि इन्होंने, है ना, किसी ने कहा ये सिस्टम है जिसने हंड्रेड वॉट, हंड्रेड वॉट power ले रहा है, power कितनी है, हंड्रेड वॉट, इसका मतलब ये क्या बताना चाहता है, जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। हम्म, तो हंड्रेड वॉट ये क्या बताना चाहता है सर, ये बताना चाह रहा है कि इसने जो एनर्जी ले रहा है ये सौ जूल एनर्जी लेता है एक सेकंड में। क्या कहते हो, सही बात है? एक सेकंड में कितनी एनर्जी ले रहा है, सौ जूल। तो अगर आपने power बोल दी, power बोल दी कि power हंड्रेड वॉट है, इसका मतलब क्या हो गया, आपने यह बता दिया कि एक सेकंड में कितनी power है, बस एनर्जी है। अब आपको जितने दिन की निकालनी है आप खुद निकाल लो, यानी हमने अपना काम बंद कर दिया और उन्होंने क्या किया, आपको काम दे दिया कि अब आपने कहा कितनी चाहिए, उन्होंने कहा दस सेकंड बाद चाहिए, कि दस सेकंड का दस का इंटू कर ले power में। उन्होंने कहा बीस सेकंड बाद चाहिए तो बीस का इंटू कर ले power में। उन्होंने कहा एक घंटे बाद चाहिए तो एक घंटे का इंटू कर ले power में। तो यहां से क्या आ गया आपका power, एक नया टर्म आया power, है ना। और power से यह समझ में आया कि भाई power क्या होती है, power होती है आपकी D W by D T. अब यार पुराना सर्किट याद है सर, नेटवर्क किस दिन क्लास होगा, नेटवर्क ही है भाई, नेटवर्क है, ये बेसिक है, ये बेसिक्स ऑफ नेटवर्क है जो हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि आगे चल के जब मैं पढ़ाऊंगा, है ना, आगे चल के जब मैं पढ़ाऊंगा तो ये सारी चीजें आप लोगों को जरूरत आएगी, हम्म, ये सारी चीजें आप लोगों को जरूरत आएगी, ठीक है। अब चलिए यहां पे power की बात करते हैं। Power क्या है? तो सर ये power, अब मैं अपने सर्किट पे बात करूं, ये मेरा सर्किट था एक जो हम बात कर रहे थे अभी बहुत देर से इसके बारे में, ये voltage था, इसकी वजह से सर एक current फ्लो हो रहा था आई, है ना, इसकी वजह से current फ्लो हो रहा था, जिसको हमने कन्वेंशनल current का नाम दे दिया था। और ये current, कन्वेंशनल current क्या होता है, प्लस से माइनस की साइड। कैसे फ्लो होता है कन्वेंशनल, प्लस से माइनस की साइड। हम्म, चलिए <laughs> तो यार ठीक है, एलविश है ना, बहुत बड़ी फोर्स है उसकी, ठीक है, पर यहाँ पे फोकस करना है हमको अपनी सिलेक्शन पे। तो यहाँ पे क्या है, कन्वेंशनल current. अब एक चीज समझो सर, इसका मतलब यह है कि ये voltage किस पे फोर्स लगा रहा था, किसको काम करा रहा था, जल्दी से बताओ मुझे। ये voltage किस पे, किसके काम कराना चाह रहा था, किससे काम करा रहा है ये voltage? ठीक है, जो एक बार क्लियर करता हूं मैं। हम्म, तो यहां पे किस पे चार्ज हो रहा था, काम हो रहा था, इलेक्ट्रॉन पे। इलेक्ट्रॉन current फ्लो कराने के लिए, चार्ज को फ्लो कराने के लिए हमको क्या देना था, voltage देना था। चार्ज को फ्लो कराने के लिए क्या देना होता है, voltage देना होता है। ठीक है, इसका मतलब अगर मैं power की बात करूं तो मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं इसको कि power, ये जो एनर्जी दी गई, ये जो एनर्जी दी गई जो वो चार्ज पे दी गई और उस चार्ज की वजह से रेट ऑफ चेंज आया, इस एनर्जी की वजह से रेट ऑफ चेंज आया। क्या कहते हो, सही बात है? हम्म, इस एनर्जी की वजह से रेट ऑफ चेंज आया। मैंने voltage से एक एनर्जी प्रोवाइड की और इस voltage की वजह से रेट ऑफ चेंज आया। रेट ऑफ चेंज का मतलब चार्ज चेंज हुआ। हम्म, और यहां से अगर मैं समझूं तो ये voltage, ये क्या है voltage, और ये क्या है current. तो यहां से हमारे पास एक फॉर्मूला आता है voltage इक्वल टू, है ना, पर क्या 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 हमारे के ना यार ये वाली लैंग्वेज नहीं आती मेरे को। तो यहां पे power क्या होती है, power क्या होती है आपकी voltage into current, voltage into current. चलेगी चलेगी सबकी क्लास चलेगी बेटा, सीख लो पहले चीजों को सीख लो, जैसे ही सीख लोगे ना उसके बाद तो सारी क्लासेस चलनी है। हम्म, पर वो जरूरी है कि क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले समझ में तो आए कि क्या सॉल्व करना है। तो power क्या होती है आपकी, voltage इनटू current. Power क्या होती है, voltage इनटू current. अब यार एनर्जी तो दो तरह की है, एनर्जी होगी या तो कोई सिस्टम प्रोवाइड करेगा, या तो देगा या लेगा। बात सही है? हाँ ना बोलो, बात सही है। कोई सिस्टम या तो एनर्जी को प्रोवाइड करता है या फिर लेता है। क्या कहते हो, मैं गलत कह रहा हूं क्या? एनर्जी या तो प्रोवाइड की जाएगी या फिर ली जाएगी, है ना। इसका मतलब power भी दो तरह की होती है। कौन कौन सी power होती है जल्दी बोलो। एक होती है डिलीवरी power या डिलीवर्ड power, जो देने वाली power है, है ना, और एक होती है एब्जॉर्बिंग power, जो power एब्जॉर्ब होगी, जो power एब्जॉर्ब होगी। हम्म, दो तरह की power होती है। power एक होती है डिलीवर power या डिलीवरिंग power, और एक होती है एब्जॉर्बिंग power, एक होती है एब्जॉर्बिंग power. बात सही है? हम्म, अब बात तो इतनी सही है कि सर डिलीवरी power और एब्जॉर्ब power, सर ये कैसे समझूंगा मैं कि डिलीवरी power कौन सी है, एब्जॉर्ब power कौन सी है? यार कहां से समझना, ऊपर देखते हैं ना।
ऊपर देखते हैं, देखो मेरे को केवीएल नहीं आता है, ठीक है, आपको आता होगा तो आप सही लिखोगे, मुझे नहीं आता तो मैं थोड़ा सा गलत लिखता हूं। तो यहां पे voltage है सर, इसकी वजह से current फ्लो हो रही है इस डायरेक्शन में, क्या कहते हो, सही बात है, इस डायरेक्शन में current फ्लो हो रही है। हम्म, अब ये current फ्लो हो रही है सर, तो इधर current ऐसे करके फ्लो होगी, ठीक है, ये प्लस ये माइनस, ये प्लस ये माइनस, और इधर current ऐसे फ्लो होगी। अब ये बताओ जल्दी से, है ना, ये क्या है, ये क्या है, power जनरेट करेगा या वो power एब्जॉर्ब करेगा? हम्म, अरे यार क्या चल रहा है ये, ये बताओ ये क्या करेगा, power को जनरेट करेगा या एब्जॉर्ब करेगा? जल्दी बोलो। डिलीवर करेगा, डिलीवर करेगा। हम्म, तो अब इसको कहते हैं हम डिलीवर power. अब ये बताओ power डिलीवर कौन करता है, सोर्स करते हैं लोड करते हैं? हम्म, डिलीवर कौन करता है? ये हो गई डिलीवरी power, डिलीवर power. अब जल्दी से मुझे बताओ कि ये power कौन करेगा, सोर्स करेगा या लोड करेंगे? सोर्स करेंगे। कितनी कॉमन सेंस की चीजें हैं, पता नहीं लोगों को क्यों इतना है ना परेशान होना पड़ता है। कितना कॉमन सेंस है सर, सोर्स करता है। सोर्स हमेशा power को डिलीवर करेगा। अब सोर्स और लोड ना अलग तरीके से मत सोचो, केवल वो अपनी फीलिंग्स में समझो। सोर्स का मतलब होता है जो power को डिलीवर कर रहा है, ठीक है। सोर्स का मतलब क्या होता है, power को डिलीवर कर रहा है। ये बताओ ये power ले कौन रहा है, ये ले रहा है ना, काम ये कर रहा है इस power को लेके, सही बात है। और इस power को लेके काम कर रहा है ये, इसका मतलब ये क्या है, power एब्जॉर्ब करेगा या डिलीवर करेगा? ये ऊपर वाला जो power को है ना ले रहा है, ये क्या करेगा, power को एब्जॉर्ब करेगा या डिलीवर करेगा? ऊपर वाला डिलीवर करेगा या एब्जॉर्ब करेगा? एब्जॉर्ब क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। तो सर ये power को करेगा एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब करेगा power को। हम्म, और power को एब्जॉर्ब कर रहा है, इसका मतलब इसको मैं लोड भी लिख सकता हूं जनरली। जो भी power को एब्जॉर्ब करता है सर लोड ही तो है, है ना, जो power को एब्जॉर्ब करता है लोड ही तो है। यानी अब मेरे पास एक बहुत अच्छी डेफिनेशन आई, कौन सी? सबसे पहले तो डिलीवरी power मतलब सोर्स, है ना, सोर्स या डिलीवरी power कैसे देखते हैं ये बताओ। डिलीवरी power कितनी होगी यहां पे, डिलीवर power कितनी होगी, power डिलीवर कितनी होगी sir? Voltage multiply with current, Voltage multiply with current, यही आएगी। हम्म, बस मेरे को ना एक ही चीज की कमी लग रही है, दिल की, जो नहीं आ रही है मेरी क्लास में। हम्म, मेरे दिल इतनी तेज तेज पढ़ा रहा है चीजों को और कोई दिल नहीं आ रहा है, ऐसे कैसे चलेगा? तो यहां पे power डिलीवर कितनी होगी, जल्दी बोलो। ये बात अब थोड़ा, अब थोड़ा लग रहा है कि हाँ मेरी मेहनत, मेरी मेहनत काम कर रही है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। ये बात, ये बात, ये बात, चलो। हम्म, बहुत ही, बहुत ही बढ़िया। बस ऐसे ही, ऐसे ही ना एनर्जेटिक करते रहो, बस ऐसे ही एनर्जी चाहिए मुझे बस। ये, ये तुम डिलीवर कर रहे हो या आप लोग डिलीवर कर रहे हो और मैं एब्जॉर्ब कर रहा हूं, ठीक है। चलिए अब, अब फिर से सर्किट पे आते हैं। हम्म, तो यहां पे अब सर ये power ये डिलीवर करेगा, कितनी power डिलीवर करेगा? Voltage इनटू current. कितनी power डिलीवर करेगा? Voltage into current. अगर मैं एब्जॉर्ब की बात करूं, एब्जॉर्ब की बात करूं तो देखो आपको केवीएल आता है, मुझे नहीं आता, ठीक है। आपको केवीएल आता है तो आप यहां पे लिखोगे voltage, कितना voltage आएगा पैरेलल में? सर we. कितना voltage आएगा पैरेलल में? We. Parallel में वी आएगा, है ना। आप पैसिव एलिमेंट हो, अच्छा अभी पैसिव एक्टिव भी समझाऊंगा, सीखेंगे सीखेंगे अभी सब सीखेंगे। वी कितना voltage आएगा? वी। हम्म, तो यहां पे अगर आपको केवीएल आता है तो, मुझे नहीं आता तो मैं इसको लिखता हूं वी डैश, मुझे नहीं आता तो मैं लिखता हूं वी डैश, और यहां पे मैं लिख देता हूं कि मेरे स्टूडेंट्स को सबको केवीएल आता है तो पैरेलल में voltage दोनों सेम होते हैं। हम्म, चलो कोई नहीं। तो अब ये बताओ जल्दी से, ये power कितनी एब्जॉर्ब करेगा? Power कितनी एब्जॉर्ब करेगा, जल्दी बोलो, ये कितनी power एब्जॉर्ब करेगा? सर power एब्जॉर्ब देखूं अगर मैं, power एब्जॉर्ब, हम्म, power एब्जॉर्ब अगर मैं देख रहा हूं तो कितनी करेगा सर? V इंटू आई या V dash into I, hmm, V dash into I, इसको या तो V डैश इंटू आई या आप V इंटू आई भी लिख सकते हो, V इंटू आई भी लिख सकते हो। हम्म, और अगर आपको एक चीज दिख रही हो इस सर्किट की तो एक बहुत अच्छी चीज देखने मिली, जितनी power डिलीवर हो रही है उतनी ही power एब्जॉर्ब भी हो रही है। जितनी power डिलीवर हो रही है उतनी power एब्जॉर्ब भी हो रही है। इसका मतलब मैं हमेशा एक सर्किट में लिख सकता हूं कि deliver power, deliver power is always equal to absorbing power.
power, है ना, इन सर्किट। एक सर्किट की जितनी टोटल डिलीवर power होगी, है ना, एक सर्किट की, एक सर्किट में जितनी टोटल डिलीवर power होगी, इसको क्या होगी, वो इक्वल होगी किसके, power एब्जॉर्प्शन के। power एब्जॉर्ब भी उतनी ही होगी जितनी डिलीवर होती है। Law of conservation of energy, law of conservation of energy. बात समझ में आ रही है? हाँ, energy neither be created nor be destroy. जितनी power जनरेट हुई, जितनी power डिलीवर हुई, उतनी ही एब्जॉर्ब हो गई, कोई भी power सर्किट से बाहर नहीं गई। बिल्कुल गंगाधर ही शक्तिमान है, बिल्कुल गंगाधर ही शक्तिमान है। <laughs> ठीक है, तो यहां पे एब्जॉर्ब, इसको क्या बोला जाता है, law of conservation of of energy. क्या बोलते हैं इसको, law of conservation of energy. जितनी power जनरेट होती है सर्किट में, उतनी ही power डिलीवर भी होती है। और यहां से एक नई चीज सीखने मिल गई हमें, क्या, टेलीगन्स थ्योरम। यार एक नई चीज सीख गए बिना बात पे बैठे बैठे। किसने बोला, किसने बोला था ये, ये किसने बोला कि जितनी power जनरेट होती है उतनी power डिलीवर भी होती है? टेलीगन्स ने। यानी कि टेलीगन्स ने क्या बोला, टेलीगन्स थ्योरम ने बोला कि सर जो भी power आपकी चलेगी, जो भी power आप डिलीवर करते हो, वो power हमेशा इक्वल होती है एब्जॉर्बिंग के। और ये बोल दिया टेलीगन्स ने, तो एक हमें नई थ्योरम सीखने मिल गई, टेलीगन्स थ्योरम। और टेलीगन्स थ्योरम क्या कहती है, टेलीगन्स थ्योरम कहती है कि sigma P for all the circuit, all circuit is always equal to zero. That means deliver power equal to absorb power, है ना, deliver power equal to absorb power. चलते ही कितनों टूट गए। अच्छा अच्छा अच्छा, हम्म, तो ये होती है आपकी टेलीगन्स थ्योरम। टेलीगन्स ने क्या बोल दिया, टेलीगन्स ने बोल दिया कि जितनी डिलीवर power है sigma P equal to zero, यानी कि delivery power plus absorbing power equal to zero. और इसको कन्वेंशन के लिए हम एक को क्या करते हैं, माइनस, हम्म, क्योंकि दोनों का नेचर क्या है, उल्टा। तो डिलीवर मतलब ऐसे याद कर लो, डिलीवर मतलब कोई चीज वापस दे रहा है, कोई दे रहा है, दे रहा है तो क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, है ना, और कोई ले रहा है तो क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, एब्जॉर्ब करने के लिए प्लस हो रहा है, ठीक है। तो इन दोनों का सम क्या होगा, हमेशा जीरो होगा। इन दोनों का सम हमेशा क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। और ये किसने बता दिया, टेलीगन्स ने। तो टेलीगन्स याद रहेगा अब हमेशा।
कभी पेपर में पूछ लिया जाए टेलीगन्स ने क्या बोला था, बोल देना सीधे law of conservation of energy. Hmm, Tellegen's scam theorem. चलिए तो चलिए एक बार ये चेक भी कर लेते हैं सर, हम्म, एक बार चेक भी कर लेते हैं क्या। हाँ, एनर्जी power में कंफ्यूजन लग रहा है, बिल्कुल जॉय मैं बता दूंगा, परेशान मत हो, है ना। अभी लास्ट में रिवीजन दूंगा ना, रिवीजन पूरा अभी आपको 10 मिनट का आखिरी में रिवीजन दूंगा जिसमें जितनी भी चीजें हैं हम उसको कवर कर लेंगे सारे, ठीक है, उसके लिए परेशान मत हो, ठीक है। एक तो रात में ही। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, जल्दी बताओ। तो टेलीगन्स थ्योरम हो गई। अब एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन भी देख लेते हैं सर, ताकि समझ में आए कि ये रियलिटी में सच है कि नहीं है। हम्म, तो मैं एक छोटा सा क्वेश्चन लेता हूं जिसमें आप लोग मुझे बताएंगे कि यहां पे डिलीवर power कितनी हो रही है, एब्जॉर्ब power कितनी हो रही है, जल्दी से बताना। एक सेकेंड, सिंपल कर लेते हैं ना थोड़ा सा। पांच वोल्ट, वन एम्पियर, दो वोल्ट, तीन वोल्ट, ये सर्किट है। जल्दी से बताओ इसमें कितनी, कितने एलिमेंट है जो power को डिलीवर करेंगे और कौन-कौन है जो power को एब्जॉर्ब करेगा। जरा चेक करो कि सब बिल्कुल बराबर होगा कि नहीं होगा। हम्म, तो एक एक करके देखते हैं, एक एक करके देखते हैं, है ना। सोर्स लोड, सोर्स लोड एक एक करके देखते हैं। सर ये क्या होगा बताओ, जल्दी से बोलो, क्या है ये, सोर्स है या लोड है? <coughs> बहुत बहुत शुक्रिया। हम्म, ये क्या है, सोर्स है या लोड है? सर ये है आपका डिलीवर करेगा। ये क्या करेगा, डिलीवर। सोर्स है। सोर्स कैसे पता चला सर? सोर्स मुझे ऐसे पता चला, है ना। अब मैं सोर्स और लोड की डेफिनेशन थोड़ा सा समझाता हूं। डिलीवर power, सोर्स और लोड, ये चीज दिख रही थी सबको। हम्म, अब नया तरीका है सोर्स लोड समझने का। हम्म, अगर current कभी भी पॉजिटिव से बाहर जाए और निगेटिव में एंटर करे, निगेटिव में एंटर करे तो इसको क्या बोला जाता है, सोर्स। कभी भी current पॉजिटिव से बाहर जाए और निगेटिव में, अब शक्ल नहीं देखनी, अब current और voltage समझना है, है ना।
ठीक है, तो अगर current पॉजिटिव से बाहर जाती है और नेगेटिव में एंटर करती है तो हम इसको क्या बोलते हैं? सोर्स। और सोर्स हमेशा power डिलीवर करता है। अगर current पॉजिटिव में एंटर करे, अंदर पॉजिटिव से जाए और बाहर आए निगेटिव से, तो इसको क्या बोला जाता है? लोड। इसको क्या बोला जाता है? लोड। और लोड हमेशा power एब्जॉर्ब करेगा। इतना दिमाग में आ गया है। अब इससे ही समझना है, अब हमें इससे ही समझना है। अब हम कभी भी ये नहीं दिमाग लगाएंगे कि कौन सी शक्ल दिख रही है, ठीक है, कौन सी शक्ल दिख रही है। सर current ऊपर की डायरेक्शन में जा रही है, current ऊपर की डायरेक्शन में, और ऊपर की डायरेक्शन में जा रही है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि सर पॉजिटिव से बाहर और निगेटिव से अंदर, पॉजिटिव से बाहर निगेटिव से अंदर, इसका मतलब क्या है? सोर्स है। और सोर्स है तो ये power को क्या करेगा? डिलीवर करेगा। कितनी power डिलीवर करेगा? Sir voltage into current 10 multiply with 2, that is 20 watt. कितनी करेगा? 20 वॉट। सही बात। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। यहां पे यही current 2 एम्पियर जा रही है, ये क्या होगा? ये क्या होगा? लोड। और लोड होगा तो power को एब्जॉर्ब करेगा, power को एब्जॉर्ब करेगा। कितनी power एब्जॉर्ब करेगा? 5 इंटू 2, 10 वॉट। यहां पे आते हैं, ये क्या है बताओ जल्दी से मुझे, ये बताओ ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है? Current नीचे फ्लो हो रही है, नीचे की डायरेक्शन में, पॉजिटिव में एंटर, निगेटिव से लीव, क्या है? लोड। और लोड है मतलब ये power को एब्जॉर्ब करेगा। कितनी? 5 into 1, voltage into current 5 watt. क्या बात है। ये क्या है सर? अब तो जल्दी से समझ में आ गया है, ये भी लोड है और ये लोड है तो ये power को एब्जॉर्ब करेगा। कितनी? 2 इंटू 1, 2 वॉट। हम्म, और ये कितनी करेगा सर? ये भी लोड है, ये भी power को एब्जॉर्ब करेगा। कितनी? 3 इंटू 1, 3 वॉट। तो एक एलिमेंट है जो सोर्स की तरह काम कर रहा है, डिलीवर power कर रहा है 20 वॉट, जबकि power एब्जॉर्ब कहां कहां हो रही है? बहुत सारे एलिमेंटों में। Power एब्जॉर्ब कहां कहां हो रही है? बहुत ज्यादा एलिमेंट्स में। और इसमें कितनी हो रही है सर? एक जगह हो रही है 10 वॉट, दूसरी जगह हो रही है 5 वॉट, तीसरी जगह हो रही है 2 वॉट और चौथी जगह हो रही है 3 वॉट. और टोटल power एब्जॉर्ब कितनी हो रही है? 20 वॉट. कितनी power एब्जॉर्ब हो रही है? 20 वॉट. क्या प्रूफ हो गया? टेलिगन्स थ्योरम। क्या प्रूव हो गया? सर्किट में टेलिगन्स थ्योरम प्रूफ कर सकते हैं? जल्दी बोलो।
देखो बैठे बैठे सीख गए, कितनी देर लगी सीखने में, कितनी देर लगी सीखने में? तो इसको बोलते हैं टेलिगन्स थ्योरम, ठीक है। तो ये है हमारी बेसिक डेफिनेशंस, ये है हमारी सारी की सारी बेसिक डेफिनेशंस जो आपको सीखनी बहुत जरूरी थी। मुझे लगता है कि सबको क्लियर हो गया होगा सारी चीजें, है ना। कोई भी डाउट है मैं आपको जस्ट पंद्रह सेकंड दे रहा हूं, पांच से दस सेकंड दे रहा हूं, जिसमें कोई भी डाउट है तो जल्दी से बताओ, मैं मैसेज पढ़ रहा हूं, है ना। तो जल्दी से बताओ, बस मजा आ गया, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा लगता है सुन के जब आप लोग इतने अच्छे से है ना पढ़ते हो, सीखते हो और सिलेक्शन लोगे तो बहुत अच्छा लगेगा। और ये मेरा कमिटमेंट है कि थोड़ा सीरियस होकर पढ़ोगे ना तो यार एक क्वेश्चन ऐसा नहीं रहेगा जो आपका बचेगा, ठीक है। सारे क्वेश्चन आप बहुत प्यार से सॉल्व कर लोगे, no doubt, no doubt, no doubt. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया। चलिए, हाँ क्या कहते हो, सीखा ऐसे कभी? अब ये सोचो कि मैं जब आराम से, ये क्रैश कोर्स है, ये क्रैश कोर्स है, जब मैं पूरा पढ़ाऊं तो क्या सीखने मिलेगा, ठीक है। हम्म, चलिए आगे बढ़े। अब सर इतनी डेफिनेशन तो सीख ली है, बेसिक बेसिक सीख लिया है, है ना। हमें सोर्स और लोड की डेफिनेशंस भी आप पढ़ सकते हैं, है ना। मैं लिख देता हूं क्योंकि ये, ये पीडीएफ जो आपकी मेरी क्लास की जो पीडीएफ आपको मिलेगी, ये आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगी, ठीक है, और आपको शेयर भी कर दी जाएगी। तो मैं इसलिए डेफिनेशन लिख रहा हूं, जिन लोगों को, जो लोग अपने नोट्स बना रहे हैं वो जल्दी से जल्दी इसको लिख सकते हैं। अगर कोई नॉन लीनियर डिवाइस ऐड की, अरे हाँ यार करेंगे, करेंगे ड्रैगन जी, करेंगे, सब करेंगे। आगे नहीं बढ़ो, पीछे जो चीज सिखाई है वो, है ना। आगे बढ़ोगे तो अब वो ये कि अभी समय आने दो, हर चीज का समय आता है, भगवान ने सबका समय दिया है। हाँ हाँ सब पढ़ाऊंगा मैं, सब पढ़ाऊंगा, जितना पढ़ना है सारा सिखाऊंगा, सारा का सारा, ठीक है। हम्म, हम्म। चलो पिंटू जी देते हैं इंट्रोडक्शन तो। हम्म, बस मैं इतना बता देता हूं कि क्रिसमस पे हम कोई मुझे विश नहीं करेगा, है ना। मैं मेरा नाम है लॉरेंस जैन, जो लोग नहीं जानते बता देता हूं, मेरा नाम है लॉरेंस जैन, और प्लीज बिश्नोई और क्रिसमस में विश मत करना, ठीक है। चलिए, सोर्स क्या होता है? When current enters at negative terminal, negative terminal और leaves at positive terminal, then element act as a source, that is deliver power. Clear है बात? हम्म, क्लियर है। सोर्स क्या होते हैं सर? जब भी एलिमेंट, यहां पे बता देता हूं, जब भी कोई भी एलिमेंट में करंट नेगेटिव में एंटर हो और पॉजिटिव से बाहर जाए तो उसको बोले जाते हैं सोर्स, उसको बोले जाते हैं सोर्स। सर लास्ट वाला सर्किट को दोबारा एक्सप्लेन कर दो। अरुण, इसमें केवल यह देखना है हमें कि करंट कहां एंटर कर रही है, कहां से लीव कर रही है, ठीक है। अगर पॉजिटिव से लीव कर रही है सोर्स है, पॉजिटिव में एंटर कर रही है लोड है। एक, एक पॉइंट को याद कर लो, ठीक है, एक पॉइंट को याद कर लो, पॉजिटिव को देख लो या तो या नेगेटिव को, बस एक पॉइंट को याद कर लो। पॉजिटिव से लीव कर रही है सोर्स, पॉजिटिव में एंटर कर रही है लोड। सोर्स लोड के हिसाब से power निकालो, V I V I V I और सबको सम कर दो, सही बात है। चलिए, तो ये होती है सोर्स। लोड क्या होते हैं? कुछ प्रैक्टिस के क्वेश्चंस भी हैं मेरे पास आप लोगों के लिए, जिसको हम लोग अभी करेंगे, ठीक है। लोड क्या होते हैं? When current enters at positive terminal, अगर पॉजिटिव टर्मिनल में एंटर कर रही है या leaves at negative terminal, then element act as a load, that is absorb power, absorb power. हम्म, चलिए बहुत अच्छी बात है। तो एब्जॉर्ब power, power कौन एब्जॉर्ब करते हैं? हमेशा लोड एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। और लोड एब्जॉर्ब कर रहे हैं इसका मतलब क्या है कि वो कैसे काम करेंगे सर? पॉजिटिव में करंट को एंटर कराएंगे और नेगेटिव से लीव करेंगे, ठीक है, नेगेटिव से लीव करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जब थक जाओगे तब आपको ऐसा लगेगा ना कि सर बस थक गए, है ना, तो हम्म, ठीक है। अब बेटा ये तो लिखने का ही है मेरा, मैं हाथ से ऐसे लिखता हूं, हम्म, उसका कोई वो नहीं है। हम्म, सर कितने दिन खत्म होंगे बेटा? अभी तो कुछ दिन, कुछ दिन मेरे साथ ही आपको निकालनी है जिंदगी, तो बढ़िया तरीके से सीखेंगे, ठीक है। चलिए सोर्स लोड हो गए, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ी नई नई चीजें सीखते हैं। अब जितनी चीजें सीख ली हैं वो तो हमने सीख ली, अब थोड़ी सी नई नई चीजें और देखते हैं। तो सबसे पहला टर्म है मेरा classification of element.
और आपको कोई भी वर्ड अगर ऐसा लगे समझ में नहीं आए तो मुझे प्लीज बता देना, क्योंकि मेरा हाथ ऐसे ही फ्लो में चलता है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Classification of element, sir element कितने तरीके के होते हैं? तो देखो क्लासिफिकेशन किसी भी चीज को अलग अलग करना, ठीक है, अलग अलग करना, वो क्या होता है, वो हम बहुत सारी चीजों से कर सकते हैं। तो जनरली क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट की बात करूं तो classification of element, generally element हम जो देखते हैं दो तरीके के होते हैं। पहला होता है एक्टिव एलिमेंट, और मैं केवल बेसिक्स में टाइम दूंगा, ठीक है, बेसिक्स में टाइम दूंगा मैं केवल, इसके बाद थोड़ा सा मेरी स्पीड अपने आप बढ़ जाएगी, अपने आप बढ़ जाएगी। सेकंड होता है पैसिव एलिमेंट। मैं थोड़ा सा भाई ये चाह रहा हूं कि आप लोग बेसिक्स में इतने क्लियर हो जाओ ताकि आप लोगों को बाद में मुझे कुछ ज्यादा बताने की जरूरत नहीं पड़े। तो एक्टिव एलिमेंट, पैसिव एलिमेंट, ठीक है। हम्म, अब एक्टिव एलिमेंट क्या होते हैं सर? एक्टिव एलिमेंट बहुत सारे होते हैं, इनकी डेफिनेशन तो हम बाद में समझेंगे, पर अभी हम लिख देते हैं, है ना, लिख देते हैं हम लोग। एक होते हैं आइडियल सोर्सेस, ठीक है, आइडियल सोर्सेस या इंडिपेंडेंट सोर्सेस। आइडियल प्रैक्टिकल बाद में समझाऊंगा। इंडिपेंडेंट सोर्सेस और एक होते हैं डिपेंडेंट सोर्सेस, डिपेंडेंट सोर्सेस, ठीक है। पैसिव एलिमेंट आपके होते हैं तीन तरीके के, resistance, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस, ठीक है। resistance, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस, ये आपके तीन तरीके के होते हैं, आर, एल और सी। पैसिव एलिमेंट और एक्टिव एलिमेंट की डेफिनेशन बाद में समझाऊंगा, बहुत अच्छे से समझ में आएगी। इंडिपेंडेंट सोर्सेज दो तरीके के, कौन कौन से जल्दी बोलो, एक voltage सोर्स और एक current सोर्स। डिपेंडेंट सोर्सेज कितने तरीके के? चार तरीके के, कौन कौन से? Voltage controlled voltage source, voltage controlled current source, current controlled voltage source और current controlled current source. इनके चारों के नाम मैं अभी आगे लिख दूंगा, है ना, तो आप परेशान मत होइएगा कि सर यहां पे ऐसे क्यों लिख दिया है। तो एक्टिव एलिमेंट, पैसिव एलिमेंट, इसके अलावा भी बहुत सारी डेफिनेशंस होती हैं, बहुत सारी, है ना, क्लासिफिकेशन होते हैं, जैसे कि एलिमेंट्स के बारे में बता देता हूं मैं आपको। आप एलिमेंट्स को लीनियर, नॉन लीनियर के नाम से भी जानते हैं, लीनियर या नॉन लीनियर, इनके सबके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। आप इनको बाई डायरेक्शनल और यूनी डायरेक्शनल के नाम से भी बोल सकते हैं।
element. Bidirectional unidirectional का एक नया नाम भी है, ठीक है, एक और नाम है बाई डायरेक्शनल को, ठीक है, लिख दिया एक बच्चे ने बाईलेटरल और यूनिलेटरल, तो इसको बाईलेटरल भी बोला जाता है और इसको यूनिलेटरल। तो कहीं ऐसे भी बोल दिया जाएगा कि बाई डायरेक्शनल या बाईलेटरल, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद सर एक और होता है डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव एलिमेंट या फिर लम्प्ड एलिमेंट। तो ऐसे करके आप क्लासिफिकेशन कितने भी कर सकते हो उनके नेचर के हिसाब से, ठीक है। Time variant, time invariant, network में आपको नीड नहीं होती टाइम वेरिएंट इनवेरिएंट की, क्योंकि एज ए इंजीनियर हम लोग टाइम इनवेरिएंट सिस्टम ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैं वो चीजें बता रहा हूं जो आपके लिए नीड है, जो चीजें आप लोगों के लिए नीड है। बात सही है, हाँ ना बोलो जल्दी। चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, तो एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले ये जो एलिमेंट है linear, non linear, bidirectional, unidirectional, ये मैं आखिरी में बताऊंगा, ठीक है, ये मैं आखिरी में बताऊंगा, तो इससे पहले हमें थोड़ी चीजें सीखनी पड़ेंगी। हाँ बेटा पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी आपको, है ना, एक टेलीग्राम का लिंक शेयर होगा, उसमें से आप ये पीडीएफ ले लेंगे, ठीक है। और अभी देखो मैं यार पहला दिन है मेरा, तो थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा इंतजार चाहिए ताकि मैं समझ पाऊं कि कहां से क्या शेयर होगा और कैसे होगा। तो इतना सपोर्ट करोगे कि नहीं करोगे, जल्दी बोल दो हाँ ना। हम्म, चलिए तो सर एक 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 करके बात करते हैं। सबसे पहले एक्टिव एलिमेंट्स की बात करते हैं। एक्टिव एलिमेंट्स क्या होते हैं? एक्टिव एलिमेंट यार नाम से क्या लगता है आपको? नाम से क्या लगता है? एक्टिव, एक्टिव का मतलब सर जो बहुत ज्यादा एक्टिव है, बहुत ज्यादा काम करता है, बहुत टैलेंटेड है, है ना। <coughs> जैसे कि अभी आपको बताता हूं मैं एक एग्जांपल देके एक्टिव और पैसिव का। हम्म, of course sir, sir energy जी डिलीवर करते हो, बिल्कुल बिल्कुल, हाई एनर्जी, एक्टिव, बिल्कुल। तो एक्टिव का एक बहुत अच्छा एग्जांपल बताता हूं। जैसे मान के चलो आपके कॉलेज में, आपकी क्लास में दस बच्चे हैं, एक दो तीन चार पांच छह, तीन लड़कियां भी रख लेते हैं, कैसे जियोगे वरना तुम लोग, है ना, कैसे जियोगे। तो नौ लोग हैं, नौ में से छह लड़के तीन लड़कियां, ठीक है। अब इसमें से, इसमें से क्या हुआ, अब समझना एक्टिव एलिमेंट पैसिव एलिमेंट। हम्म, अब आपने एक्टिव और पैसिव को समझो थोड़ा सा, पहले नेचर समझो, उसके बाद हम समझेंगे। तो यहां पे मान के चलो कि इनमें से तीन बच्चों ने सोचा, तीन बच्चों ने सोचा कि एक काम करते हैं यार, जिंदगी में कॉलेज तो सभी कर रहे हैं, मैं तैयारी कर लेता हूं या कर लेती हूं SSC JE की, मैं तैयारी कर लेती हूँ SSC JE की, और सिलेक्शन कहां से होगा, तो यहीं से होगा। और इसमें कर लिया इन तीन लोगों ने ये सोच के पीडब्ल्यू ज्वाइन, ठीक है, इन्होंने सोच के कर लिया पीडब्ल्यू ज्वाइन कि यार पढ़ाई करनी है, सीखना है सब कुछ, और सिलेक्शन यहीं से होगा, तो पीडब्ल्यू ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है। अब पीडब्ल्यू ज्वाइन कर लिया इनने, इनने पढ़ना शुरू कर दिया। तो ये क्या है, ये है एक्टिव एलिमेंट। ये क्या है, एक्टिव एलिमेंट। एक्टिव क्या है, जिनमें सोचने की कैपेबिलिटी है, जो सोच सकते हैं, जिनको पता है कि भाई क्या करना है, ठीक है। अब इन दो को देख के तो कोई नहीं आया, इसको देख के दो लोग और आ गए, इसको देख के दो लोग और आ गए कि ये कर रही है तो हम भी कर लेते हैं तैयारी, कम से कम इसी बात बहाने बात होती रहेगी कि क्या पढ़ रहे हो, हाँ ये वाला क्लास मैंने नहीं ले पाया, ठीक है। तो ये दो जो हैं ये हैं पैसिव एलिमेंट। ये क्या है, पैसिव एलिमेंट, जो क्या करते हैं, फॉलो करते हैं चीजों को, ठीक है, जो क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। तो जनरली जो फॉलोअर होते हैं, जो फोर्स के हिसाब से काम करते हैं, ठीक है, उनको क्या बोला जाता है, पैसिव एलिमेंट। और एक्टिव एलिमेंट क्या होते हैं, जिनमें कैपेबिलिटी होती है कुछ सोचने की, कुछ करने की। हाँ ना बोलो जल्दी, हाँ ना बोलो। तो पैसिव एलिमेंट, ठीक है, एक्टिव एलिमेंट वो एलिमेंट होते हैं जिनमें कुछ करने की कैपेबिलिटी या कुछ सोचने की कैपेबिलिटी होती है। जनरली हम लोग बात करें तो जैसे सोर्स, ठीक है, सोर्स क्या है, सप्लाई दें। हम्म, तो यहां पे अगर मैं डेफिनेशन लिखूं तो एक्टिव एलिमेंट है ना, इज अ एलिमेंट है ना, which has a tendency, tendency to supply, supply देने की कैपेबिलिटी हो for a long duration, for long duration. अब मैं थोड़ा सा ग्राफ से भी समझाऊंगा ताकि समझ में आएगी ये बात कि एक्टिवनेस क्या होती है, एक्टिवनेस क्या होती है, ठीक है, एक्टिवनेस क्या होती है, ग्राफ से भी समझ में आनी चाहिए वो चीज। ये बताओ, कोई चीज रोकने की ताकत, अगर कहीं से कुछ आ रहा है और आपने कह दी नहीं रुक जा, इसका मतलब आप क्या है, आप एक फोर्स लगा रहे हो, एक अपोज कर रहे हो चीजों को। और अपोज करने वाले कौन होते हैं, हम्म, अपोज करने का मतलब आप किसी चीज को रोक सकते हो या आप कह सकते हो कि नहीं मैं तो एसएससी की तैयारी करूंगा। हम्म, क्या है ये, ये क्या है, आपने अपोज करा, आपने हर किसी से कहा नहीं भाई मैं करूंगा और मैं करूंगा, मेरा सिलेक्शन होगा। ये क्या है, सब कह रहे हैं नहीं होगा रहने दे, तब भी आप कह रहे हो नहीं भाई होगा, कैसे नहीं होगा देखता हूं मैं, पूरी पढ़ाई कर रहा हूं, है ना। और अब तो लॉरेंस सर भी आ गए हैं, ठीक है। तो यहां पे क्या है, जब आप किसी चीज का अपोज करते हो या किसी चीज को है ना रोकने की कोशिश करते हो, उन लोगों को बोलते हैं एक्टिव एलिमेंट। जनरली सप्लाई देने वाला तो एक्टिव है ही है, एक्टिव है ही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप बात कर रहे हो कि सप्लाई कोई भी दे, जैसे कि voltage सोर्स और current सोर्स। नेटवर्क की बात करूँगा तो voltage source and current source, current source, ठीक है। एक्टिव एलिमेंट ये होते हैं जिनपे कैपेबिलिटी होती है सप्लाई देने की। सर एक और डेफिनेशन होती है एक्टिव एलिमेंट की, नोट्स बन रहे हैं बढ़िया कि नहीं? एक और वो होती है which has tendency, which has tendency of internal amplification. अब देखो नाम से समझ में आ रहा होगा क्या बोलते हैं, क्यों बोलते हैं इसको एक्टिव। इंटरनल एम्पलीफिकेशन मतलब कि हम्म, इंटरनल एम्पलीफिकेशन मतलब बढ़ाने की ताकत। बढ़ाने की ताकत किसमें होगी? एक्टिव एलिमेंट्स में। मतलब सर डायोड, ये बहुत लोगों का कंफ्यूजन है कि डायोड पैसिव होता है, डायोड एक्टिव होता है। अभी दिखाऊँगा, अभी बकायदा देख के समझ में आएगा, ठीक है। बीजेटी, जितनी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, बीजेटी, ये सब क्या है? बैटरी तो बेटा हो गई महेंद्र, ठीक है। बीजेटी, एफईटीज, ये सारे क्या होते हैं? एक्टिव एलिमेंट होते हैं। सारे क्या होते हैं? Active element. सर यार कैसे समझूं, अगर मैं ग्राफ से देखूँ तो कैसे समझूं, ये कैसे समझे हम लोग? हम्म? तो देखो यहाँ पे ग्राफ समझो एक बार, समझना अच्छे से। देखो मैं आपको ग्राफ दिखाता हूँ किसी, जैसे voltage current, ठीक है, ग्राफ समझना। जैसे डायोड का ग्राफ ले लेता हूँ या बीजेटी का ले लेते हैं। मान के चलो ये एफईटी का ग्राफ है, ये किसका ग्राफ है? एफईटी का। अब इसकी कैपेबिलिटी समझना, इसकी कैपेबिलिटी समझना है ना, इसको एक्टिव क्यों बोला मैंने? देखो अगर आप पैसिव होते तो अगर voltage बढ़ाऊं तो current बढ़ेगी, क्योंकि हमारा उसका काम क्या है? रोकने का नहीं है, कुछ करने का नहीं है। उसका काम क्या है? सप्लाई आएगी तो मैं क्या करूँगा? रिस्पॉन्स दूँगा, पैसिव एलिमेंट। सही बात है, सही बात है, जल्दी बोलो हाँ ना। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखो ये ये चीज ग्राफ देखो, ये जगह, इस जगह को देखोगे तो देखो एफईटी क्या कह रहा है, एफईटी क्या कह रहा है, है ना, एफईटी क्या कह रहा है? तुम voltage बढ़ाते रहो, मैं current चेंज नहीं होने दे रहा। तुम voltage बढ़ाते रहो, मैं current चेंज नहीं होने दूँगा। इसका मतलब ये क्या है? एक्टिव एलिमेंट है। बात सही है? हम्म, बात सही है। ये क्या है? Voltage बढ़ाने से current चेंज नहीं हो रहा, फोर्स आ रहा है, मना कर दी, जा फोर्स कर ले, कुछ भी कर ले, मैं चेंज नहीं होता। क्या है? Active element. बात क्लियर हुई एक्टिवनेस की?
बात क्लियर हुई? तो ये होते हैं एक्टिव एलिमेंट। और जनरली नेटवर्क थ्योरी में जो हमारे एक्टिव एलिमेंट होते हैं वो होते हैं voltage सोर्स और current सोर्स। तो जिसमें रोकने की कैपेबिलिटी है, voltage बढ़ाने से वेरिएशन नहीं ला रहा। डायोड दिखाता हूं, डायोड बहुत बच्चों को डायोड पे रहता है, बहुत बच्चों को क्या टीचरों को भी रहता है, पर क्या कर सकते हैं, है ना, बेसिक समझना ही नहीं चाहते, बस पढ़ाना चाहते हैं। डायोड, डायोड का ग्राफ है ये वाला। Diode is active element which act as a passive. तो वो हम बाद में समझेंगे, कभी एनालॉग पढ़ाऊंगा तब समझाऊंगा ये चीज, पर अभी इतना समझाता हूं केवल। ये देख, ये ग्राफ, ये जगह देख रहे हो, ये वाली जगह कितने लोगों को दिख रही है ये वाली? डायोड क्या कह रहा है? ये V I, V I, V I. India में हम लोग बेटा वीआई ग्राफ बनाते हैं, ठीक है। यू, अगर आप स्टैंडर्ड बुक देखोगे, इंटरनेशनल ऑथर देखोगे तो आईवी कैरेक्टरिस्टिक होती है, उसका रीजन समझाऊंगा किसी दिन, पर इतना वो दिमाग नहीं लगाना उस पर। Good morning, good morning, good morning. तो यहां पे अगर आप देखोगे तो यहां पे ये वाली जगह दिख रही है, ये क्या कह रहा है डायोड? हम्म, डायोड इधर क्या कह रहा है जॉय? यहां पे देखो voltage चेंज होने पे current नहीं बदल रही। यहां पे देखो voltage मान के चलो 10 वोल्ट था, यहां पे 15 वोल्ट, voltage बढ़ाया current सेम है। इसका मतलब एफईटीज क्या हो रही है, हम्म, एफईटीज क्या हो रही है यहां पे कांस्टेंट, यानी किसने क्या कहा, voltage चेंज करते रहो, मैं अपनी current चेंज नहीं होने दूंगा, एक्टिव एलिमेंट। अब यहां पे देखोगे तो यहां पे क्या कहा डायोड ने, डायोड ने कहा कि आप voltage बेशक बढ़ाते रहो इधर, मैं current चेंज नहीं होने दूंगा। इसका मतलब डायोड यहां पे क्या है, एक्टिव है। और डायोड को अगर मैं बहुत थोड़े से रीजन में काम कराऊं इधर, तो देखो voltage बढ़ाने से current बढ़ रही है, दिख रहा है। तो यहां पे ये पैसिव की तरह काम करता है, वो समझेंगे बाद में आराम से, परेशान होने वाली बात नहीं है, पर एक्टिव समझना जरूरी है, ठीक है। तो एक्टिव समझना जरूरी है। एक्टिव मतलब हो गया कि अगर मैं एक्टिव डिवाइसेस की बात करूं तो voltage सोर्स, current सोर्स, हम्म, वो तो ठीक है, वो तो चल रहा है। इसके अलावा अरे भाई साहब इतने बड़े वो एग्जांपल आराम से बताऊंगा मैं, ठीक है। हम्म, चलिए, तो एक्टिव हो गया यानी एक्टिव एलिमेंट। अब एक डेफिनेशन याद रखनी है, जो सप्लाई कर सकते हैं वो क्या है, एक्टिव एलिमेंट है। जो सप्लाई कर सकते हैं वो क्या है, एक्टिव एलिमेंट है। और जो सप्लाई नहीं कर सकते वो क्या होंगे, पैसिव एलिमेंट। जो सप्लाई नहीं कर सकते वो होंगे पैसिव एलिमेंट। तो पैसिव एलिमेंट की डेफिनेशन क्या होगी, द एलिमेंट, द एलिमेंट, देखो यहां पे टफ डेफिनेशन नहीं लिखनी होती, यहां पे, यहां पे कैसी लिखेंगे जो हम कॉलेज में पास होने के लिए लिखते थे। एक्टिव एलिमेंट में ऐसा ऐसा होता है और पैसिव एलिमेंट में ऐसा ऐसा नहीं होता, बस, ठीक है। तो यहां पे है ना अपन को कॉलेज वाली डेफिनेशन लिखनी है जो पेपर में लिख के आते थे, यहां पे यस यस और यहां पे नो नो, ताकि हमारे पॉइंट बड़े हों। तो बस यहां पे पॉइंट बड़ा कर रहे हैं अपन लोग। The element which does not have a tendency, does not have a tendency, tendency to supply, supply energy. यार इससे मुझे एक चीज समझ आओ, जल्दी से जल्दी से समझाना, ठीक है। ऐसे एलिमेंट जिसमें टेंडेंसी नहीं है एनर्जी सप्लाई करने की, इसका मतलब ये कैसे काम करेंगे, सोर्स की तरह या लोड की तरह? कैसे काम करेंगे बताओ जल्दी। ये एलिमेंट किस तरह काम करेंगे, सोर्स की तरह करेंगे या लोड की तरह करेंगे? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी। लोड की तरह। और अगर ये लोड की तरह करेंगे, अब यार मैं सोर्स और लोड ये तो बचपन, ये छोटी छोटी चीजें हैं, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, हाँ ओ भाई साहब, बस तो लोड की तरह करेंगे। और अगर लोड की तरह करेंगे तो अब एक चीज बताओ, element is R, example R L C. अब मुझे जल्दी से बताना, जल्दी से, अगर आपको कभी जिंदगी में यहां आर दिखा और करंट ऐसी दिखी तो बताओ voltage की पोलैरिटी क्या लोगे? voltage की पोलैरिटी क्या लोगे? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, voltage की पोलैरिटी क्या लोगे? पॉजिटिव कहां, नेगेटिव कहां? और वैसे बताऊंगा, एनालॉग पढ़ेंगे ना तब बताएंगे, अभी थोड़ा बेसिक बेसिक सीख रहा हूं मैं, है ना। एनालॉग जब पढ़ोगे तब सब कुछ सिखाऊंगा। कैसे लेंगे सर? पहले पॉजिटिव बाद में निगेटिव। कितने लोग पोलैरिटी लिख सकते हैं करंट देख के? कितने लोग जल्दी से ये बताओ। ये इंडक्टर है, यहां पे voltage V है, करंट कैसी लूंगा मैं? जल्दी बोलो, करंट कैसी लूंगा? ये डायरेक्शन या ये डायरेक्शन? बताओ कौन सी डायरेक्शन की करंट होनी चाहिए, कौन सी डायरेक्शन की? अगर मैंने इंडक्टर लिखा और मैंने voltage लिख दिया, करंट किस डायरेक्शन में लूंगा मैं? जल्दी बोलो। पहली डायरेक्शन में, पहली डायरेक्शन में। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब अब आप कभी भी कोई भी चीज देखोगे, अगर आपको करंट दिख रही है तो आप voltage लिख सकते हो, और voltage दिख रहा है तो आप करंट लिख सकते हो। बोलो क्या कहते हो, सही बात है पैसिव एलिमेंट्स में? ये दो जितने लोग लिख रहे हैं, दो जितने लोग लिख रहे हैं, है ना, थोड़ा सा है ना प्लीज अपने पुराने कंसेप्ट को भूल जाओ। दो जितने, दो नंबर जो भी लिख रहे हैं वो पुराने कंसेप्ट को भूल जाओ अभी, ठीक है। करंट हमेशा पॉजिटिव में एंटर करेगी, नेगेटिव से लीव करेगी, नेगेटिव से लीव करेगी। तो अब जितने लोग पहले तो करंट लिख नहीं पाते थे या voltage नहीं लिख पाते थे एलिमेंट के आगे कि मैं पोलैरिटी क्या लूं, अब पोलैरिटी ले सकते हैं, अब पोलैरिटी ले सकते हैं, बोलो जल्दी। हम्म, अब एक और डेफिनेशन है पैसिव एलिमेंट की, है ना, element which has a tendency to supply energy, अरे सर ये क्या लिख दिया, फॉर वेरी शॉर्ट ड्यूरेशन। अगर कोई एलिमेंट बहुत ही कम टाइम के लिए एनर्जी सप्लाई करेगा, सप्लाई करेगा तो वो भी क्या होता है, पैसिव एलिमेंट होता है। एग्जाम्पल होते हैं इसके इंडक्टर, इंडक्टर एंड कैपेसिटर। और इंडक्टर कैपेसिटर अगर मैं लिख रहा हूं तो ये चीज हम यूज करेंगे ट्रांजिएंट में। ट्रांजिएंट से पहले हाथ मत लगा देना इसको, है ना, सप्लाई समझने की, ठीक है। ट्रांजिएंट एनालिसिस में बात करेंगे इसकी हम। जब तक मैं ट्रांजिएंट एनालिसिस नहीं सिखाऊंगा तब तक इनको सोर्स समझने की गलती बिल्कुल मत कर देना, ठीक है। और देखो ये एनर्जी स्टोर करते हैं तो सप्लाई भी करते हैं, ठीक है, एनर्जी स्टोर करते हैं तो सप्लाई भी करते हैं, पर उससे पहले कोई हाथ नहीं लगाएगा। सर डायोड कैसे एक्टिव होगा ये प्लीज अच्छे से समझाएं, एनालॉग एसएससी में नहीं है, ये कंफ्यूजन रहेगा, ठीक है ठीक है ठीक है, वो मैं बताऊंगा, बता दूंगा, ठीक है, वो इस पक्का बता दूंगा, परेशान मत हो। हम्म, हाँ, नहीं नहीं नहीं, वो समझाऊंगा मैं, रीजन समझाते हैं, अभी पैसिव एलिमेंट समझ लो, ठीक है, फिर एक्टिव पैसिव थोड़ा सा समझ लोगे ना, फिर इस इस सब्जेक्ट के ये क्या कहते हैं चैप्टर के बाद मैं फिर से आपको ये चीज समझाऊंगा, है ना। इस चैप्टर के बाद जब मैं समरी समझाऊंगा ना तब पूरा कनेक्ट करूंगा मैं कि कौन सा एक्टिव है कौन सा पैसिव, कैसे समझेंगे, ठीक है। तो परेशान मत हो, पर अभी अभी केवल इतना समझ लो, अभी केवल इतना समझ लो कि डायोड जब पैसिव नहीं एक्टिव होता है, उसको पैसिव एलिमेंट की तरह काम कराते हैं। तो मैं रीजन भी दिखाऊंगा, बकायदा समझाऊंगा, परेशान होने वाली बात नहीं है। हम्म, बहुत बहुत शुक्रिया। तो इंडक्टर, और ये चीज जो मैं बात कर रहा हूं कि एनर्जी, ये चीज जो मैं बात कर रहा हूं कि एनर्जी सप्लाई करते हैं, ये हम तब तक बात नहीं करेंगे जब तक हम ट्रांजिएंट नहीं पढ़ेंगे। तो ट्रांजिएंट से पहले तक आप ऐसे ही रहेंगे, उसके पहले हम हमेशा ये कहेंगे, हम हमेशा ये कहेंगे कि अगर इंडक्टर है और करंट ऐसे फ्लो होगी तो voltage ऐसे जनरेट होगा, ठीक है। और सप्लाई की बात जब हम ट्रांजिएंट पढ़ेंगे तो बहुत बार ऐसा होगा, ट्रांजिएंट पढ़ेंगे तो बहुत बार ऐसा होगा कि voltage ऐसा दिखेगा और current ऐसे, तो ये क्या हो गया, सप्लाई हो गई, ये क्या हो गई, सप्लाई हो गई। दिख रहा है, बात समझ में आ रही है? ये क्या हो गई, सप्लाई। कितने लोगों को दिख रही है आप सोर्स और लोड की बातें, कहानी? हम्म, कितने लोगों को दिख रही है? और देखो एक चीज समझ लो, आरएलसी आर एल सी है ना। तो यही है ब्रह्मा विष्णु महेश। ये दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जो नहीं कर सकते तीनों मिलके, है ना। He is a destroyer of electric circuits, ठीक है। तो यहां पे है, तो ये ब्रह्मा विष्णु महेश हैं और एलसी मिलके दुनिया के सारे काम कर सकते हैं। हम्म, तो इसलिए धीरे धीरे एक एक करके चीजें समझेंगे, क्योंकि ऐसा कोई काम नहीं है जो ये एल और सी मिलके नहीं कर सकते। ये सप्लाई भी करते हैं, एब्जॉर्ब भी करते हैं, सब कुछ कर सकते हैं ये, ठीक है। चलिए, तो ये होते हैं आपके एक्टिव पैसिव एलिमेंट, ये होते हैं, देख रहे हैं। चलिए, तो ये होते हैं आपके एक्टिव पैसिव एलिमेंट। कितने लोगों को ये बात क्लियर है? अब आते हैं थोड़ा सा एक्टिव एलिमेंट्स के voltage सोर्स, current सोर्स पे, ठीक है। या एक्टिव थोड़ा सा रुकते हैं, अब हम पैसिव एलिमेंट्स पे आते हैं, ठीक है। पैसिव एलिमेंट्स पे पहले आते हैं ताकि समझ लें। तो सबसे पहला पैसिव एलिमेंट है resistance. कितने लोगों को डेफिनेशन पता है इसकी? हम्म, नहीं नहीं नहीं, सब कुछ करते हैं, सब कुछ हमारी नीड के हिसाब से है, कब नीड क्या चाहिए वो। सर यूपीएससी बैच होगी, यूपीएससी पीसीएल की बैच भी होगी, देखते हैं साहिल, अभी इसका मुझे पता नहीं है, पेपर आ गई है। हम्म, अच्छा चलिए, तो यहां पे अब थोड़ा सा समझते हैं resistance. Resistance क्या होता है? Resistance सबको पता है, resistance क्या होता है? Sir the oppose of flow, हाँ अपोज, ठीक है। तो resistance is a passive element. अभी संसार का आधार आखिरी में समझाऊंगा, दुनिया का, ठीक है, इस दुनिया का आधार। अभी तुम्हें ये समझ में आएगा सब लोगों को कि आरएलसी ही क्यों, अभी तक तो ये समझ में आ रहा है कि पढ़ते हैं, आखिरी में समझ में आएगा ये ही क्यों। तो वो हमारी होगी एक्स्ट्रा क्लास, जो कि जिन लोगों को समझना है, जो जानना चाहते हैं दुनिया को, वो समझेंगे केवल, ठीक है। तो resistance is a, है ना, पैसिव एलिमेंट, एक एक करके बताऊंगा। Passive element whose ability, whose ability to oppose the electric current, current measured in, किसमें मेजर करते हैं? ओम। यूनिट सबकी अच्छे से याद रखेंगे, मेजर्ड इन ओम, ठीक है। ओम में मेजर किया जाता है, ओम में मेजर किया जाता है। Resistance सर अपोज करता है electric current को, ठीक है भाई। तो सर ऐसा क्या है इसके कि ये अपोज कर पाता है? तो मान के चलो ये लिया मैंने एक मेटल, ठीक है, ये मेटल ले लिया है कंडक्टर, जिसको हम कह सकते हैं कंडक्टर। तो कंडक्टर की एक प्रॉपर्टी होती है, that's property known as resistivity. क्या बोलते हैं इसको?
रेसिस्टिविटी, है ना, या फिर इसको स्पेसिफिक resistance भी बोला जाता है। क्या बोलते हैं? स्पेसिफिक resistance, सही बात है। हम्म, तो रेसिस्टिविटी या specific resistance, it is it is not a passive element. ये क्या है आपका? It is the property of material. ये होती है प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल, और ये डिसाइड करती है कि कितना फ्लो को रेसिस्ट करना है, कितना फ्लो को रेसिस्ट करना है। और इसी रेसिस्टिविटी से हम लोग निकालते हैं resistance. और ये resistance जो होता है वो कितना होता है? अगर इस कंडक्टर की लेंथ कहूं मैं एल और इसका cross section area, cross sectional area समझते हो, this is the cross sectional area A, ठीक है। तो अगर मैं इसको समझूं, अगर मैं इसको समझूं रो, तो ये resistance होता है हमेशा rho L upon A. Resistance हमेशा क्या होता है? Rho L upon A. Clear है? रो एल अपॉन ए। तो resistance आपका आएगा रो एल अपॉन ए। और एल क्या है, यहां लिखता चलता हूं मैं, L is the length of conductor और A is the area of cross section. A is the area of cross section, सही बात है। Length of conductor, area of cross section, ठीक है, क्रॉस सेक्शनल एरिया भी बोलते हैं। और यहां से अगर सर मैं यूनिट समझू रो की, तो रो होता है आर ए बाय एल। अगर आर को समझू तो आर की यूनिट ओम, इसकी यूनिट मीटर स्क्वायर एरिया की, और लेंथ की यूनिट मीटर। तो यहां पे आपको जो यूनिट मिलती है वो मिलती है ओम इंटू मीटर, या आप इसको ओम इंटू सेंटीमीटर भी बोल सकते हो, सही बात है, सेंटीमीटर भी बोल सकते हो। कितने लोग क्लियर हैं इस बात से? कितने लोग क्लियर हैं? तो यहां से आप लिख सकते हो कि रो जो होता है आपका वो होता है आर ए बाय एल, और ये क्या होती है? मटेरियल की प्रॉपर्टी। बिल्कुल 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 हरीश, परेशान मत हो यार, है ना। यहां पे ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि बिल्कुल बेसिक से सीखना चाह रहे हैं, और ये बेसिक खत्म हो जाएगा उसके बाद मेरी स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। आपको जिनको रिवीजन करना है उनका रिवीजन भी बहुत अच्छे से होगा, और साथ में हम लोग बाद में आगे चल के स्पीड ऑटोमेटिकली तेज कर लेंगे जब आपका बेसिक क्लियर हो जाएगा, तब बताने की जरूरत नहीं है। और यहां पे अगर मैं फास्ट चल गया तो फिर आगे चल के तो वो हो जाएगा कि भाई साहब बाउंसर, हम्म, फिर वही चीज हो जाएगी कि सर दूसरी बार भी पढ़ा तो भी उतना ही आया, ठीक है। तो कुछ नई चीज सीखो और कुछ नया पढ़ो ताकि अपना ये हो जाए आगे कि पेपर में जब आए तो इंस्टेंट आंसर लगे। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है उसे।
के लिए बोल दिया करो। ठीक है ठीक है ठीक है अजित, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, अभी ये सारे इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा जरूरी है जितनी भी चीजें बता रहा हूं, क्योंकि आपके पेपर में बेसिक्स के बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने देखे हैं जो यूनिट्स आती हैं, ठीक है, तो यूनिट्स जितनी मैंने लिखी हैं सब बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए। तो रो एल बाई ए, और सर रो क्या है आपका? Property of material. अब ये बताइए मुझे जल्दी से, कॉमन सेंस से ही बताना है ना सर, ये मटेरियल है, इसका resistance है आर। अगर ये बताओ ये resistance टेम्परेचर पे डिपेंड करता है या नहीं करता? Resistance टेम्परेचर पे डिपेंड करता है या नहीं करता? जल्दी बोलो, यस और नो। Resistance टेम्परेचर पे डिपेंड करता है कि नहीं? टेम्परेचर बढ़ाने से resistance बढ़ेगा या कम होगा? टेम्परेचर बढ़ाने से resistance बढ़ेगा या कम होगा? यस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। कॉमन सेंस से भी देखेंगे अभी हम, कॉमन सेंस से भी देखेंगे, है ना। तो resistance टेम्परेचर से बढ़ता है, कंडक्टर के लिए बढ़ता है। समझेंगे कैसे सर? मान के चलो कि एक फोर्स लगा के तो आप रखे थे, इस पे फोर्स लगा के तो आप रखे थे वी, जिसकी वजह से सारे इलेक्ट्रॉन इधर भाग रहे थे, सारे इलेक्ट्रॉन्स इधर भाग रहे थे। ज्यादा इलेक्ट्रॉन ज्यादा current, समझते चलना, ज्यादा इलेक्ट्रॉन ज्यादा current, हम्म, सारे इलेक्ट्रॉन इधर भाग रहे थे। मान के चलो यहां मैंने आग लगा दी, आग लगाने से क्या होगा सर? आग लगाने से एक नई एनर्जी मिली, थर्मल एनर्जी। क्या मिली? Thermal energy. और यहां के जो इलेक्ट्रॉन सीधे जा रहे थे उनको एक थर्मल एनर्जी मिल गई, जिनकी वजह से यहां पे एक रैंडम मोशन स्टार्ट हो गया, रैंडम मोशन स्टार्ट हो गया थर्मल एनर्जी की वजह से, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ाया इसकी वजह से, सेमीकंडक्टर की बात करेंगे यार नीरज, है ना, उनकी बात करेंगे, ये नेटवर्क थ्योरी है जहां कंडक्टर की बात होगी। सेमीकंडक्टर की बात मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में करूंगा, कृष्णा सर भी करेंगे आप लोगों के लिए, बताएंगे वो बकायदा कि कब, है ना, कंडक्ट रेसिस्टिविटी resistance बढ़ेगा, कब कम होगा। तो यहां पे इलेक्ट्रॉन्स क्या हो गए, डाइवर्ट होने लगे। इलेक्ट्रॉन्स क्या होने लगे, डाइवर्ट होने लगे। क्यों? एक थर्मल एनर्जी मिली, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम हुए और टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम हुए तो चार्ज कम हुआ, तो current क्या हो गई, डिक्रीज हो गई। और current डिक्रीज हो गई तो resistance क्या हो गया, जल्दी बोलो। Current डिक्रीज हुई, resistance क्या हुआ, जल्दी बताओ। अगर current किसी चीज की कम हो रही है टेम्परेचर बढ़ाने से तो वो, वो resistance क्या होगा, resistance इंक्रीज होगा। तो जब भी हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, है ना, resistance क्या होता है, बढ़ता है। और इसको बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। सर ने बोला था सेशनल काट लूंगा, घर पे आओ, क्लास में आओ सारे लोग। अब सारे लोग क्लास में आ रहे थे, ठीक है। अब एकदम से अलग से एक फोर्स आया, डायरेक्टर साहब आए, आपसे कहते हैं चल भाई चाय पीने चलते हैं। बताओ किसकी सुनोगे, डायरेक्टर की कि सर की?
जल्दी बोलो। सारे बच्चे सेशनल में, सेशनल सर ने कहा कि जो मेरी क्लास में नहीं आया उसके सेशनल काट लूंगा मैं, और सारे लोग अपनी क्लास में जाने लगे, एक डायरेक्शन में जाने लगे फोर्स की वजह से। ऊपर से एक तरफ से डायरेक्टर साहब आए, आपसे कहते हैं चलिए चाय पी के आते हैं, तो बताओ किसकी सुनोगे, डायरेक्टर की? तो वहां से क्या हो गया, एक बच्चा हो गया कम, तो current हो गई कम, resistance गया बढ़, ठीक है। <laughs> तो इसका मतलब यह है कि current कम होने पे, टेम्परेचर बढ़ाने पे, एक एक्सटर्नल फोर्स आने पे current कम हो गई और resistance बढ़ गया, resistance बढ़ गया। सर इसका नेचर क्या होता है? हम्म, तो यहां नेचर की बात करूं तो इसको बोलते हैं, सॉरी, हम्म, कि सर इसका रिलेशन भी बता दो ताकि कभी पेपर में सीधे पूछा जाता है तो कैसे लिखूं मैं। हम्म, तो the fractional change, fractional change बता, बताऊंगा मैं, fractional change in resistance is directly proportional to change in temperature. Change in temperature समझते हैं सर कि कैसे रिलेशन समझा जाए इसका, ठीक है, कैसे रिलेशन समझेंगे। तो यहां पे समझो कि ये हमारा एक मटेरियल है जिसका resistance था R1, जब टेम्परेचर था T1, कोई T1 temperature था, ठीक है, और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा के मैंने T2 किया तो इसका एक नया resistance हो गया, बदल गया और R2 हो गया। बात समझ में आ रही है? एक मटेरियल है जिसका कम टेम्परेचर पे resistance था, हम्म, सुनना भी किसी की सर की तो डायरेक्टर चाहिए चले जाएंगे। अच्छा, हम्म, पढ़ने पे ध्यान दो, पढ़ने पे, पढ़ाई पे ध्यान दो अभी। चलो, तो यहां पे अगर आप देखोगे तो सर टेम्परेचर T1 एक टेम्परेचर था जिस पर resistance था R1, दूसरा टेम्परेचर था T2 जिस पर resistance था R2। कितने बात सही है? हम्म, तो फ्रैक्शनल चेंज होता है sir, final value divided by minus initial value divided by initial value, this is known as a fractional change, है ना, फ्रैक्शन में change delta R by R, और एक प्रोपोर्शनल किसके होता है ये, चेंज इन टेम्परेचर के, T2 minus T1। और यहां से अगर मैं समझूं तो यहां से मुझे दिखता है कि R2 minus R1 divided by R1 equal to होता है alpha into T2 minus T1, where alpha को बोलते हैं हम लोग टेम्परेचर कांस्टेंट या टेम्परेचर कोफिशिएंट, क्या बोलते हैं? टेम्परेचर कोफिशिएंट, ठीक है। तो यहां से अगर आप देखोगे तो यहां से अगर मैं निकालूं वैल्यू तो R2 minus R1 equal to आएगा मेरा R1 अल्फा, इसको लिख देते हैं डेल्टा टी। डेल्टा टी क्या हो गया? Change in temperature, T2 minus T1, ठीक है। और R1 इधर ले गया तो R2 इक्वल टू होगा R1 plus R1 alpha delta T। और यहां से आपको एक फॉर्मूला मिला R2 equal to R1 one plus alpha delta T. This is the relation of final resistance with initial resistance. हम्म, ठीक है, हाँ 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 ज्योति, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, सीखो जब तक सीख सकते हैं, उसके बाद से किसी क्लास है, इसमें किसी की क्लास है साढ़े बारह पर, अच्छा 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 ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं साढ़े बारह पे फिनिश कर दूंगा, परेशान मत हो। उसके बाद थोड़ी सी ज्ञान की बातें होंगी एक दो, हाँ कल क्वेश्चन करेंगे इस पर, कल क्वेश्चन करेंगे, कोई परेशान वाली बात नहीं है, ठीक है। अब इसको समझो, सबसे पहले क्या क्या है सर यहाँ पे। Sir R1 is the resistance of material, resistance of material at T1 temperature. R2 is the resistance, यार इन्वर्टेड कॉमा लगाता हूं ना मैं, at T2 temperature. Delta T change in temperature measured in Kelvin, Kelvin, ठीक है, अल्फा टेम्परेचर कोफिशिएंट। और जल्दी से मुझे कितने लोग बता सकते हैं, जल्दी से मुझे कितने लोग बता सकते हैं, हाँ बिल्कुल पिंटू पढ़ाऊंगा मैं, कलर कोडिंग भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। जल्दी से मुझे कितने लोग बता सकते हैं what should be the unit of alpha, alpha की यूनिट क्या होनी चाहिए, अल्फा की यूनिट क्या होनी चाहिए। वैसे कलर कोडिंग का एक चार्ट है जो आप देख के समझ सकते हो। नहीं चल रहा था क्लास की timing by the way, good morning. अच्छा धर्मराज ऐसा कोई नहीं, कल से साढ़े दस बजे, कल से साढ़े दस बजे क्लास टाइमिंग कल से साढ़े दस बजे है। कितने लोगों को अल्फा की यूनिट पता है, टेम्परेचर की यूनिट? देखो ऐसे समझो, ऐसे समझो, हमको L H S equal to R H S करना है, कितने बात के, कितने लोग सही कहते हैं, बात सही है, मुझे L H S equal to R H S करना है। इसकी यूनिट कितनी है सर, इसकी यूनिट होगी ओम में, इक्वल टू इसकी यूनिट कितनी है सर, ओम में। इसका मतलब ये दोनों की यूनिट ओम में चाहिए, दोनों की यूनिट क्या होगी, ओम में। Sir L H S equal to R H S हो गया, इसका मतलब ये है कि इस पूरे टर्म की यूनिट क्या होगी, यूनिटलेस, इस पूरे टर्म की यूनिटलेस होगी, ठीक है। अब इस पे आ जाते हैं, तो अल्फा और डेल्टा टी की यूनिट क्या होनी चाहिए? यूनिटलेस, वन की यूनिट तो होती ही नहीं है, है ना। और डेल्टा टी की यूनिट क्या है? केल्विन। डेल्टा टी की यूनिट क्या है? केल्विन। तो अल्फा की यूनिट क्या होगी? वन अपॉन केल्विन। कितने लोगों को बात समझ में आ रही है? कितने लोगों को यह बात समझ में आ रही है? डेल्टा टी की यूनिट केल्विन, तो अल्फा की यूनिट वन अपॉन केल्विन, दोनों मिलकर काट देंगे, यूनिटलेस हो जाएगा। डिग्री सेंटीग्रेड नहीं, हम लोग केल्विन में काम करते हैं। डिग्री सेंटीग्रेड नहीं, हम लोग केल्विन में काम करते हैं हमेशा। तो अल्फा की यूनिट अब हमेशा याद रखेंगे क्या होगी? वन अपॉन केल्विन या केल्विन इनवर्स, वन अपॉन केल्विन या केल्विन इनवर्स। हम्म, चलिए ठीक है। तो अल्फा की यूनिट ऐसे समझ के रिलेट करा करो चीजों को, रिलेट करने के रखो। प्लीज क्लास को कर दीजिए, हमारी नेक्स्ट क्लास है। अच्छा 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 अच्छा, चलिए ठीक है, मैं ना क्लास को वाइंड अप करता हूं बस। अभी मेरे पास देखो पं-, दस बारह मिनट हैं, ठीक है। और उसके बाद देखो मैं केवल संसारिक ज्ञान दूंगा, तो जितने लोगों को संसारिक ज्ञान चाहिए वो रुकें। संसारिक ज्ञान इन द सेंस कि आरएलसी का मेन अस्तित्व क्या है, जो कि आप लोगों को भी क्लास के बाद देख लेना है, ठीक है। चलिए, तो ये होता है आपका resistance. ये क्या होता है? resistance. हम्म, तो resistance की वैल्यू क्या होती है? ये टेम्परेचर पर डिपेंडेंट होती है, और टेम्परेचर बढ़ाने से, हम्म, नेक्स्ट क्लास किसकी भी पढ़ाइए सर आप, अच्छा, और दीपा ब्रो रिकॉर्ड देख लेना, अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए चलिए चलिए। तो ये है आपकी आर टू, टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है resistance, और ये हमेशा क्या होता है? टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ता है। और ये आपको दिख भी रहा होगा, ये आपको दिख भी रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सही बात है। तो ये है आपका पहला resistance, है ना। चलिए resistance भी हो ही गया है सर अब तो, तो थोड़ा सा बात कर लेते हैं ओम्स लॉ की। ओम्स लॉ, और ओम्स लॉ को समझने की कोशिश करना, मुझे पता है हर किसी को आता है, ठीक है। एक बजे तक जिनकी क्लास है वो बाद में देख लेंगे। हम्म, हाँ, पर है ना, जो भी है क्लास है जिनकी भी है बेटा, ये पढ़ना बहुत जरूरी है, सीखना है ना, तो बने रहिएगा। हाँ, जो क्लास जिनकी पेड की क्लास है वो बेटा कर सकता है कि यार अभी पेड की क्लास है सर तो मैं वो लेना चाहता हूँ, बिल्कुल उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ओम्स लॉ, अब ओम्स लॉ सब लोगों को मालूम है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि नहीं पढ़ना। हम्म, कुछ शायद नई चीजें मिल जाएं इसमें भी देखने के लिए। तो ओम्स लॉ क्या कहता है? Ohm's law state that at constant temperature, है ना, टेम्परेचर द voltage, समझना बिल्कुल अच्छे से ताकि गलती नहीं हो, the voltage across an element is directly proportional to current across in it. ये तो हो गया स्टेटमेंट, ठीक है, ये तो हो गया स्टेटमेंट। ओम्स लॉ ने क्या कहा, कोई भी एलिमेंट, एक कांस्टेंट टेम्परेचर की बात करूं, क्योंकि resistance कांस्टेंट टेम्परेचर वो टेम्परेचर से बदलता रहता है, ठीक है, तो किसी भी टेम्परेचर की बात करूं, एक कांस्टेंट टेम्परेचर में बात करूं, तो जो voltage होता है 108 का स्क्वायर वाला, ये क्या मत का कैसे क्या हम्म तो चलिए यहां पे अब मैं आपको समझाऊं, थोड़ा सा समझना है ना, नेचर समझने की कोशिश करना। पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा ना? हाँ हाँ, परेशान क्यों हो रहे हो, है ना, एक बार बेसिक सीख लो, बस बेसिक सीख लो, उसके बाद तो मैं बहुत स्पीड से ले जाऊंगा चीजों को। और बेसिक्स में ये दिक्कत होती है ना कि आप लोगों को बेसिक में ही दिक्कत आती है हर किसी को, और जब हमारा बेसिक क्लियर नहीं होता तब हम बड़ी चीजों को सॉल्व नहीं कर पाते, ठीक है, बड़ी चीजों को सॉल्व नहीं कर पाते। अब समझना बिल्कुल अच्छे से क्या चल रहा है। हम्म, V proportional to I, अब बहुत अच्छे से देखना ओम्स लॉ ने क्या कहा था। ओम्स लॉ ने कहा कि यहां पे एक voltage है resistance में वी आर, ठीक है, यहां पे voltage है resistance है वी आर, तो ओम्स लॉ ने कहा कि sir V R is proportional to होता है current. सर वी आर क्यों लिख रहे हो, वी लिख दो ना, ठीक है, V proportional to current, ठीक है भाई, वी लिख देते हैं, है ना, V proportional to current. अब V proportional to current ये बोल दिया ओम्स लॉ ने, इसका मतलब ओम्स लॉ ने कहा इक्वल टू I R, ये बोला था ओम्स लॉ ने, हम्म, ये बोला था ओम्स लॉ ने। आपका टीचिंग स्टाइल एक्सीलेंट है, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ ये तो मुझे पता है <laughs> मैं अपनी तारीफ खुद ही कर लेता हूँ। बहुत अच्छा लगा समझते हैं। अच्छा चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बच्चा, बहुत बहुत शुक्रिया। अब चलो, अब एक नई चीज सीखेंगे, एक नई चीज, बहुत अच्छी चीज सिखा रहा हूं, V equal to I R, ये तो बहुत सीखा ही है। अब जल्दी से मेरे को ये बताओ, सबसे पहले मेरे दिमाग में एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है कि V proportional to I is the correct question, ये बहुत लोग पूछते हैं, और I proportional to V is the correct. जल्दी बोलो, हम्म, जल्दी बोलो, कौन सा सही है, ए सही है या बी सही है, हम्म, या दोनों सही है, बोथ, ठीक है। और ऑप्शन दूं, हम्म, या एक भी सही नहीं है, और ऑप्शन दूं सर मुझे ने इंजीनियरिंग करवाई है, मेरा मन नहीं है। बोलो, according to Ohm's law A is the correct, B is the correct. Voltage vary करेगा। अब सबसे पहले देखो, सबसे पहले समझना कॉमन सेंस है, F any one of these A is the right, E, हाँ जो ई वाले हैं, जो ई वाले हैं उन लोगों को तो बहुत मेहनत करनी है बेटा, क्योंकि बेमन से सिलेक्शन लेना उतना ही टफ है, ठीक है, जितना अब मैं, चलिए छोड़िए <laughs> मैं कोई क्लास क्लास की घर की बात नहीं करना चाह रहा मैं, हम्म, जिसको पता है अच्छी बात है। अब देखो समझना, जितने लोग ऐसा सोचते हैं, जितने लोग ऐसा सोचते हैं कि सर केवल ए सही है, इसका मतलब ए सही है, बी प्रोपोर्शनल टू आई, तो अगर मैं voltage कम कर दूं या voltage हटा दूं तो बताओ current में चेंज आएगा कि नहीं आएगा? अब ओम्स लॉ का नेचर समझाता हूं। ओम्स लॉ का नेचर, ओम्स लॉ क्या बताना चाहता था, ये तो बहुत बार पढ़ लिया, ये तो बहुत बार पढ़ लिया, पर ओम्स लॉ क्या बताना चाहता था? अगर मैं voltage कम करूंगा तो current क्या होगी बताओ, कम होगी या नहीं होगी? जल्दी बोलो। अब पढ़ाई, पढ़ाई पे, पढ़ाई पे लौट लौट के आना है, लौट लौट के, ठीक है, जल्दी बोलो। अगर मैं यहां का voltage कम करूंगा तो current कम होगी कि नहीं होगी? सर current कम होगी, ये तो कॉमन सेंस है सर, ओम्स लॉ को बताने की जरूरत नहीं थी, ये तो मैं बिना देखे भी बता सकता था, ठीक है। इसका मतलब मुझे ये पता है कि sir I proportional to V is the correct answer, is the correct answer, ठीक है। तो ओम्स लॉ ने उल्टा क्यों बोला सर? ओम्स लॉ ने बेटा उल्टा नहीं बोला, ओम्स लॉ ने बताया यहां के लिए वी आर। ओम्स लॉ ने बोला कि जो वी आर है वो प्रोपोर्शनल टू आई है। लकीली we और वी आर एक हो गए, लकीली we और वी आर क्या हो गए, एक हो गए। तो यहां पे ये दिक्कत आ गई। इसका मतलब अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि this voltage, इस voltage की वजह से ये current जनरेट हुई और ये current की वजह से यहां voltage जनरेट हुआ। तो करेक्ट, दोनों ही करेक्ट हैं, दोनों ही करेक्ट हैं, केवल देखने देखने का जगह अलग अलग है, देखने देखने की जगह अलग अलग है। बात सही है, हाँ ना बोलो।
देखने देखने की जगह अलग है। यानी voltage जनरेट करने की वजह से ये current जनरेट हुई और इस current ने कितना voltage जनरेट कराया, इस वी के बराबर। तो ओम्स लॉ ने बोला इस वी के लिए, इस वाले वी के लिए, इस वी की ओम्स लॉ ने बात ही नहीं की। इसने कहा इसको नहीं जानता मैं, ऊपर वाले को जानता हूं, मेरा काम है ऊपर वाले के लिए बताना। तो उसने ऊपर वाले के लिए बोल दिया और उसने कह दिया V is proportional to I, और यहां से इसने बोल दिया कि V R is equal to I R. तो अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि इसका फ्लो ऑफ चार्ट क्या है, फ्लो क्या है सर्किट का। पहले voltage जनरेट हुआ, फिर केवीएल की वजह से ये जनरेट हुआ, फिर current जनरेट हुआ और इस current की वजह से voltage जनरेट हुआ। कितना voltage जनरेट हुआ, इस voltage के बराबर, और उसके हिसाब से current गई। अगर इंटरव्यू में पूछा जाए तो बिल्कुल बिल्कुल। तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी कि sir V is proportional to I का मतलब क्या है और I is proportional to V का मतलब क्या है। हम्म, ठीक है, क्लियर है बात, बात सही है। तो अब आपको यह चीज समझ में आएगी कि जब कोई लिखेगा I proportional to V तो इसका मतलब यह है कि नीचे वाले voltage की बात हो रही है, कोई लिखेगा V proportional to I तो इसका मतलब यह है कि ऊपर वाले इसकी बात हो रही है voltage की। सही है। और यहां से हम resistance के लिए अब हमें कुछ नई चीजें मिली, R, this is V, this is I, है ना। V equal to I R पहला formula, I equal to V upon R दूसरा फॉर्मूला। power कितनी एब्जॉर्ब करेगा बताओ, एब्जॉर्ब करेगा या डिलीवर करेगा? पैसिव एलिमेंट है, power को क्या करेगा, एब्जॉर्ब या डिलीवर? हम्म, फूल पत्तियां, फूल पत्तियां सबको गार्डन में लेके जाऊंगा अभी मैं, है ना, यहां बनाऊंगा। पर अभी पहले जल्दी मुझे ये बताओ कि power क्या होगी, एब्जॉर्ब या डिलीवर? सर एब्जॉर्ब। कितनी power एब्जॉर्ब होती है सर? V into I. और V और I का ओम्स लॉ से एक नया फॉर्मूला मिल गया, I square into R. V की जगह रख दिया, है ना, I की जगह रखोगे तो V स्क्वायर अपॉन R. इतनी power ये एब्जॉर्ब करेगा, इतनी power एब्जॉर्ब होगी। क्या कहते हो, बात सही है? जल्दी से बना सकते हैं power के फॉर्मूले। सर एनर्जी कितनी होगी? सर एनर्जी होती है आपकी इंटीग्रेशन ऑफ पीडीटी। तो W equal to integration of V I लिख दें और dt लिख दें, तो आप W इक्वल टू लिख सकते हो V I into T, ठीक है, या फिर I square into R T, या फिर म्यूचुअल फंड, हाँ सही है, हम्म, पर बाजार जोखिमों के अधीन है, ठीक है, तो अगर आप फोकस नहीं करोगे तो नुकसान हो जाएगा, बन जाएगा सर के। चलिए बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे आपकी एनर्जी भी आप निकाल सकते हो resistance में। एनर्जी के लिए टाइम चाहिए, एनर्जी निकालने के लिए टाइम चाहिए ही चाहिए, ठीक है। हम्म, अरे इतने बड़े बड़े शब्द बाद में बता दूँगा मैं, जितने आपके शब्द है ना इनकी सबकी डेफिनेशन से बाकायदा एक पेपर पे लिख के आपको मैं एक, एक फिक्स पंद्रह मिनट का सेशन लूँगा और इसमें सब कुछ बता दूँगा, ठीक है। और आपके लिए है नहीं है गायरेटर क्योंकि वो टू पोर्ट का पार्ट है, तो वहीं पे पढ़ते हैं यार, ठीक है, परेशान मत हो, सब कुछ सीख लेंगे। अभी जितना सिखा रहा हूँ बस वो तो देखो। <laughs> आंसर बता दिए तो ये या कोई एक, किसका आंसर बताना है साहिल, किसका आंसर? हम्म, तो एनर्जी दिख रही होगी, ये दोनों ही सही हैं, तो इसका आंसर है आपका दोनों ही करेक्ट है, दोनों ही करेक्ट है, ठीक है, दोनों ही करेक्ट है। तो ओम्स लॉ से सर ये तो आ गया समझ में, है ना। चलिए अब थोड़ी सी बात करते हैं कुछ नई चीजों की, और उसके बाद आज का सेशन करेंगे वाइंड अप। कल हम इंडक्टर और कैपेसिटर पढ़ेंगे, और जिसमें अभी की चीज जो है वो हम पूरी की पूरी शानदार तरीके से कवर कर लें बस, ठीक है। हम्म, तो अब देखो, देखो दुनिया की कहानी सुना रहा हूँ मैं, है ना, और इससे ये है कि आगे चल के आपको चीजों को देखने में आसानी होगी। हम्म, तो जनरली अगर आप पढ़ो तो मैंने आपको पहली क्लास में मेरे पहले जो शब्द थे वो ये थे कि हमारा टास्क क्या है, हमारा काम है इलेक्ट्रॉन को सीखना। किसको सीखना? इलेक्ट्रॉन को, ठीक है। हम्म, ओम्स लॉ का current डेंसिटी प्रॉब्लम होती है, ओम्स लॉ का current डेंसिटी प्रॉब्लम होती है। अरे current डेंसिटी से निकलता है ये फॉर्मूला, V इक्वल टू जो I R लिखते हो ना आप, वो मैं आपको बता दूँगा, है ना। ये लो लिख देता हूँ यार कैसे निकलता है, ठीक है। V इक्वल टू I R के लिए हमारा एक एनफ current डेंसिटी का फॉर्मूला होता है J equal to sigma E। अब देखो मेरे को ये चीजें बतानी पड़ेंगी आपको। E होता है इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड जितने लोगों को देखना है वो देख लें, ठीक है। सिग्मा होता है कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी क्या होती है? Conductivity is reciprocal of resistivity, है ना। रेसिस्टिविटी current को अपोज करना, कंडक्टिविटी current को सपोर्ट करना, ठीक है। तो current को सपोर्ट करने को बोलते हैं कंडक्टिविटी, ठीक है। इसके अलावा जे होती है current डेंसिटी, current डेंसिटी मतलब current per unit area, ampere पर सेंटीमीटर स्क्वायर या पर मीटर स्क्वायर। जनरली हम सेंटीमीटर स्क्वायर लिखते हैं क्योंकि सेंटीमीटर छोटा होता है। और जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो होती है voltage पर यूनिट लेंथ, यानी कि वोल्ट पर सेंटीमीटर। अगर इन सब फॉर्मूलों को आप लोग देखोगे तो आपको दिखेगा कि I upon A equal to one upon rho equal to V upon L, और यहां से आपको दिखेगा V equal to rho L by, और यहां से आपको जो ओम्स ने प्रूफ किया वो फॉर्मूला यहां से प्रूव हुआ, ठीक है, वो फॉर्मूला यहां से प्रूव हुआ। पर छोड़ो इसको, ये तो चलो चलती रहेगी कहानियां, ये सुनाओ। हाँ चलो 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 कहानी सुनते हैं। अब देखो यहां पे इलेक्ट्रॉन की बात करूं मैं, इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो इलेक्ट्रॉन, अब देखो यहां पे आपको मैंने ये चीज तो बता दी कि पहले दिन से electrical या इलेक्ट्रॉनिक्स, और दोनों में क्या आ रहा है इलेक्ट्रॉन। तो जो हमको सीखना है वो सीखना है नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करें तो सबसे पहले मुझे ये बताओ इलेक्ट्रॉन का वेट कितना होता है। पेपर का क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन का वेट होता है 9.1 इंटू टेन की power minus thirty one K G, ठीक है। हम्म, इलेक्ट्रॉन का वेट कितना होता है, पूरी कहानी आरएलसी का आधार समझा रहा हूं, आधार, और ये समझ में आएगा बाकायदा, ठीक है। अरे समझ लेंगे अजीत, ये फॉर्मूले ये चीजें हैं ना अपने आप धीरे धीरे समझ में आ जाएंगी कहां वैलिड होता है। हम्म, ठीक है। वेट कितना होता है ये हमेशा याद रखें सभी लोग, कभी भी पूछा जा सकता है। अब ये बताओ इसमें अगर मैं बहुत थोड़ा सा फोर्स दूं इलेक्ट्रॉन में, बहुत थोड़ा सा फोर्स, ठीक है, तो बताओ कितनी स्पीड से भागेगा इलेक्ट्रॉन। नहीं दिख रही है यार, हो जाए सर के लिए। हम्म, बहुत बहुत शुक्रिया सुरेश सर। यार बताओ कैसा लग रहा है सेशन? सुरेश सर का एक मैसेज आया है कि भाई सेशन बताना है कैसा है। हम्म, सर को दिल दिख नहीं रहे हैं, जल्दी से जल्दी से। हम्म, कर लिया है। हम्म, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही ज्यादा शानदार, ठीक है। अब जल्दी से मुझे ये बताओ, जल्दी से मुझे ये बताओ कि वेट 9.1 इंटू इसमें अगर मैं बहुत थोड़ा सा फोर्स दूंगा, बहुत थोड़ा सा फोर्स, तो किस किस स्पीड से भागेगा इलेक्ट्रॉन, बताओ किस स्पीड से भागेगा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बस हाँ, अब कोई कुछ भी कहे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम्म, मेरे बच्चे सारे को सब समझ में आ रहा है, जो भी हो ठीक है। अब वक्त कहां कहां वैलिड होता है अजीत, बता दूंगा बता दूंगा, परेशान मत हो, बता दूंगा यार, ठीक है। अभी ये सारी चीजें हम लोग जो, जो हमारे है ना जनरल क्वेश्चन होते हैं ना, उनको हम सबको कवर कर लेंगे। अभी थोड़ा बेसिक सीख लो, ये तो हम सारी चीजें कर लेंगे। हम्म, सर इलेक्ट्रॉन का वेट बहुत कम है, इसका मतलब यह है कि अगर मैं इस पर थोड़ा सा भी फोर्स लगाऊंगा तो ये बहुत स्पीड से भागेगा, और जब बहुत स्पीड से भागेगा तो यहां पे देखो तीन नेचर होते हैं इलेक्ट्रॉन के, नेचर होते हैं तीन, ठीक है। पहला नेचर होता है स्टैटिक इलेक्ट्रॉन, जिसको हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, स्टैटिक इलेक्ट्रॉन जिसको हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में। स्टैटिक का मतलब रुका हुआ, ठीक है, रुका हुआ इलेक्ट्रॉन, और रुका हुआ इलेक्ट्रॉन को अगर मैं देखूं तो उसको बोलते हैं स्टैटिक इलेक्ट्रॉन। हम्म, अब इलेक्ट्रॉन स्टैटिक बताऊंगा होता क्या है, वो बात की चीज है, पर रुका हुआ इसको पढ़ते हैं स्टैटिक इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, ठीक है। अगर इलेक्ट्रॉन एक कांस्टेंट स्पीड से फ्लो करता है, कांस्टेंट वेलोसिटी, इसको पढ़ते हैं मैग्नेटिज्म में, मैग्नेटिज्म में, ठीक है। और अगर इलेक्ट्रॉन अपनी स्पीड में एक्सीलरेशन लाता है या डी एक्सीलरेशन, तो जो वेव जनरेट होती है इसको बोलते हैं ईएम वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। इसका मतलब इलेक्ट्रॉन के दुनिया में तीन नेचर होंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक यानी स्टैटिक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, मैग्नेटिज्म अगर कांस्टेंट स्पीड से भागेगा, और अगर अपनी स्पीड को बढ़ा रहा है या कम कर रहा है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। इतनी बात क्लियर है? हाँ ना बताओ। हम्म, इतनी बात क्लियर है? अब थोड़ा सा सोचना, अब तो अपने दिमाग में थोड़ा सा सोचना। अब ये सोचो अगर इलेक्ट्रॉन रुका हुआ है, स्टैटिक है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन स्टैटिक है, एक पॉजिटिव चार्ज ले लेता हूं मैं, ये रुका हुआ इलेक्ट्रॉन है, स्टैटिक इलेक्ट्रॉन है। अब सूरज देखते हो, सूरज, सूरज की किरणें कैसे जाती हैं जल्दी बताओ मुझे, सूरज की किरणें कैसे जाती हैं जल्दी बोलो, ऐसे करके बाहर की साइड। हम्म, तो इसका जो चार्ज है, इसका जो फ्लक्स है वो कुछ इस तरीके से जाएगा, चार्ज इसका, इसकी जो फीलिंग्स हैं वो कुछ इस तरीके से जाएंगी। हाँ ना बताओ, कुछ इस तरीके से जाएंगी, है ना, सभी जगह। इस तरह की फील्ड को जो हम बोलते हैं, इस तरह की फील्ड को जो बोलते हैं, इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या बोलते हैं? Electric field. यानी कि आप लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में क्या पढ़ते हो? इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या पढ़ते हो? इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। और इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ते हो तब जल्दी बताओ इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए इलेक्ट्रॉन कैसा होना चाहिए? रुका हुआ। और रुका हुआ होना चाहिए तो current कितनी होनी चाहिए जल्दी बताओ। एक बहुत बेसिक चीज समझा रहा हूं, उसको फिर धीरे धीरे टाइम के साथ अपने आप चेंज करते रहेंगे, ठीक है। अगर इलेक्ट्रॉन रुका हुआ है तो आपको मिलेगी इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। और इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगी तो current कितनी दिखेगी? जीरो। current कितनी दिखेगी? जीरो। हम्म, अब समझते चलना, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार। हम्म, अब मैग्नेटिक पे आते हैं, वेलोसिटी, कांस्टेंट वेलोसिटी से। अब ऐसे सोचो सूरज ऐसे करके फ्लो हुआ तो पीछे आपको लाइन दिखेगी सूरज की, लाइन दिखेगी क्या? जल्दी बोलो हाँ ना।
पीछे लाइन दिखेगी, एक सूरज है और यूं करके बिल्कुल स्पीड से निकल गया, तो पीछे उसकी रेज जो है वो पीछे की साइड ऐसे करके दिख रही होंगी क्या? हम्म, यानी कि जनरली अगर मैं बात करूं तो कुछ फील्ड जो बनेगी, फ्लक्स जो बनेगा वो कुछ इस तरीके का बनेगा। क्या कहते हो? कुछ इस तरीके का बनेगा, रॉकेट जैसा, बिल्कुल एक धारी बन जाएगी, है ना, उसकी फीलिंग, और उसके आसपास जो हवा होगी वो खींच के ले जाएगी। हाँ, एरोप्लेन जैसा, बिल्कुल इस तरह का बनेगा। इसको बोला जाता है मैग्नेटिक फील्ड। क्या बोलते हैं? Magnetic field. और मैग्नेटिक फील्ड तो बताओ current जीरो होगी या नहीं होगी इस बार? Current कैसी होगी, जीरो होगी या नहीं होगी? Current कैसी होगी, जीरो या नहीं, नॉन जीरो? इस जगह पे current कैसी होगी, जीरो या नॉन जीरो? इलेक्ट्रॉन स्पीड से भाग रहा है, एक कांस्टेंट स्पीड से फ्लो कर रहा है, नॉन जीरो, नॉन जीरो, ठीक है, current not zero. इसका मतलब अब आपको एक चीज बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी, ठीक है, उसकी बात बाद में करेंगे, ये दोनों ही है, दोनों नेचर है इसमें, तो दोनों नेचर है, ठीक है, इसकी बात बाद में करेंगे। सर इलेक्ट्रिक फील्ड होने का मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं कर पा रहा है, इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब सारे इलेक्ट्रॉन इधर आ गए, मान के चलो सारे इलेक्ट्रॉन यहां आ गए, तो यहां निगेटिव चार्ज कर देंगे, सारे इलेक्ट्रॉन यहां पे आ गए, निगेटिव चार्ज कर देंगे, इसका मतलब यहां पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज इस, इसकी वजह से, और यहां पे एक जनरेट हो जाएगा voltage, यहां पे क्या हो जाएगा जनरेट, voltage जनरेट हो जाएगा। कितने लोगों को ये बात क्लियर हो रही है, जल्दी बताओ, कितने लोगों को ये बात क्लियर है कि voltage जनरेट हो जाएगा? अगर एक जनरल में बात करूं, यहां इलेक्ट्रॉन रुक गए, रास्ता तो है नहीं है, ओपन है, ओपन है, रास्ता तो है नहीं है, हाँ, तो voltage जनरेट हो जाएगा। अब आपको एक बहुत अच्छी चीज समझ में आई, इलेक्ट्रिक फील्ड किससे रिलेट होती है, है ना, किससे रिलेट होती है ये, voltage से या current से? Voltage से। और मैग्नेटिक फील्ड किससे रिलेट करते हैं? ये थोड़ा सा बेसिक है और इसको टाइम के साथ बदलते रहेंगे। ये ब्रह्मास्त्र ये बिल्कुल सच नहीं है, है ना, ये भी समझ लो, ये बिल्कुल सच नहीं है। किससे रिलेट करेंगे? Current से। किससे रिलेट करेंगे? Current से, है ना, किससे रिलेट करेंगे? Current से। अब एक चीज बताओ जल्दी से, जल्दी से बताना सर, कैपेसिटर या passive element whose ability to store energy in form of electric field. Capacitor एक पैसिव एलिमेंट है जिसकी एनर्जी स्टोर करने की कैपेबिलिटी किस फॉर्म में है? इलेक्ट्रिक फील्ड में। जल्दी से बताओ, voltage में नेचर समझूंगा या current में?
जल्दी से बोलो। कैपेसिटर एक एलिमेंट है जो इलेक्ट्रिक फील्ड में एनर्जी स्टोर करता है। किसमें नेचर समझूंगा? voltage में। किसमें समझेंगे? voltage में। Sir inductor is a passive element whose ability to store energy in form of magnetic field. Magnetic field में अगर मैं किसी पे बात करता हूं, मैग्नेटिक फील्ड में मैं किसी में बात करता हूं तो मतलब इंडक्टर, इंडक्टर किसमें एनर्जी स्टोर करता है? मैग्नेटिक फील्ड में। जल्दी से बताओ, रिलेट किससे करूंगा, current से या voltage से? मैग्नेटिक फील्ड किससे रिलेट करूंगा? इंडक्टर को किससे रिलेट करेंगे? कंडक्ट इंडक्टर को current से। अब एक चीज बताओ, दुनिया में कोई भी चीज बताना, ठीक है, मेरा चाहे पंखा हो चाहे फैन हो, ठीक है। अब एक और नई चीज सिखाता हूं, एक नई चीज और सिखाता हूं मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड में। इलेक्ट्रिक फील्ड का जो नेचर है वो है आपका डाइवर्जिंग, बाहर की साइड। इसका मतलब कोई भी चीज को पुश करने का काम किसका होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड का। कोई भी चीज को पुश करने का काम किसका है? इलेक्ट्रिक फील्ड का। और कोई भी चीज को रोटेट, यहां पे कुछ रख दूंगा मैं तो यहां पे फील्ड ज्यादा लगेगी और यहां पे कम लगेगी, क्योंकि यहां पे फील्ड कम आएगी, ठीक है। तो यहां पे फील्ड ज्यादा लगेगी तो ये क्या होगा? रोटेट होगा। ये क्या होगा? रोटेट होगा। तो मैग्नेटिक फील्ड मैं यूज करता हूं किसी भी चीज के रोटेशन के लिए। किसके लिए यूज करता हूं? किसी भी चीज के रोटेशन के लिए। जबकि इलेक्ट्रिक फील्ड को किसके लिए यूज करता हूं? पुश के लिए। बात समझ में आ रही है? और इतना अगर समझ में आ गया तो अब यह बताओ, पंखा घूम रहा है, पंखा घूम रहा है, बताओ इसका लॉसेस हो गए resistance, किसी भी चीज के लॉसेस क्या हो गए? resistance, है ना। अब जल्दी से बताओ, फैन जब घूम रहा है, रोटेट कर रहा है फैन, बताओ इंडक्टिव नेचर होगा या कैपेसिटिव नेचर होगा? जल्दी बोलो। अगर फैन घूम रहा है तो इंडक्टिव नेचर होगा या पैसिव, वो कैपेसिटिव नेचर होगा? किस फील्ड पे काम कर रहा होगा? रोटेशन। रोटेशन किसका काम है? मैग्नेटिक फील्ड का। और मैग्नेटिक फील्ड का इसलिए electrical वाले क्या पढ़ते हैं? मैग्नेटिक फील्ड, इंडक्टर। तो अब आपको अब ये चीज समझ में आ गई होगी कि नेटवर्क थ्योरी में हमें आरएलसी पढ़ना है। आर मतलब लॉसेस, क्या लॉस होंगे? मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड। और दुनिया के सारे काम इन तीन चीजों से होंगे कि नहीं होंगे? हाँ ना बोलो, दुनिया के सारे काम इन तीन चीजों से होंगे कि नहीं होंगे? क्या कहते हो? अब आपको कोई भी चीज देखोगे ना तो आपके दिमाग में एक सीधे इंस्टेंट वो आ जाएगा कि अच्छा यहां पे इंडक्टर होगा, यहां पे कैपेसिटिव नेचर होगा। हम्म, कहाँ थे सर आप, इतने लेट आए? अच्छा ऐसा है क्या? हाँ, अब दुनिया की कोई भी electrical की चीज देखो, इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज देखो, अब आपको समझ में आएंगी चीजें। हम्म, अब आपको समझ में आएंगी। अब आपको कहना सुरेश सर भी कभी मशीन पढ़ाएंगे, मैंने मशीन नहीं पढ़ी, मैं इलेक्ट्रॉनिक्स का हूं, ठीक है, पर मैं ये बता सकता हूं कि इसका नेचर किस तरीके का काम होगा। हम्म, हाँ हाँ, मैं सब पढ़ाऊंगा, मैं सब पढ़ाऊंगा। हम्म, तो यहां से अब आपको क्लियर होगी, जब भी सुरेश सर या कुछ भी कहेंगे या कोई भी सर यहां पे कुछ भी बोलेंगे तो अब आपके दिमाग में आएगी, अच्छा अच्छा ये काम, इसको मेरे को इससे इक्विवेलेंट बनाना है, मेरे को इंडक्टर लगाना है यहां पे, मुझे यहां पे कैपेसिटर लगाना है, ठीक है। तो ये है आपका आज का संसार सारा सारांश। हम्म, ये है आपका सारांश। अब एक दो क्वेश्चन जो लोगों के थे आखिरी में, जल्दी से मुझे डाउट बता दो। रिमेनिंग कल बात करेंगे हम इंडक्टर कैपेसिटर, ठीक है। सुरेश सर बहुत मस्त पढ़ाए, बहुत ही अच्छी बात। अब कनेक्ट भी कर पा रहे होंगे कि क्यों सर मैं है ना इंडक्टर इंडक्टर लगा रहे थे, अब कनेक्ट भी कर पा रहे होंगे, ठीक है। अब जल्दी से मुझे बता दो कोई क्या क्या डाउट है कितने लोगों को। आज की क्लास यहीं पे खत्म करते हैं, कल हम बात करेंगे इंडक्टर कैपेसिटर केवीएल केसीएल। हाँ, कितने लोगों को उसमें दिक्कत थी, क्या कहते हैं, हाँ सबसे पहले डायोड की बात कर लेते हैं। देखो एक्टिव डायोड पैसिव डायोड जितने भी लोग थे, ठीक है। Difference between power and energy. Energy क्या होती है बेटा? एनर्जी होती है जो क्या होती है, काम कराने के लिए हमें एनर्जी की नीड होती है, काम कराने के लिए हमें एनर्जी की नीड होती है, पर एनर्जी के साथ एक दिक्कत होती है। एनर्जी के साथ दिक्कत क्या होती है कि मैं एनर्जी एब्जॉर्ब करता हूं, एक एक करके, एक एक करके, है ना। एनर्जी जब मैं एब्जॉर्ब करता हूं तो उस समय पे क्या होगा, उस समय पे एनर्जी एब्जॉर्ब होगी। इसका मतलब मुझे टाइम बताना पड़ता है एनर्जी के साथ में। मैं आपसे पूछूंगा कि आपने कितनी एनर्जी एब्जॉर्ब की, तो आप कहोगे कितनी देर में कह रहे हो सर, मैं तो हर सेकंड एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा हूं, ठीक है, हर सेकंड एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा हूं। तो इसकी वजह से हम क्या लाए, power का कंसेप्ट लेके आए। और power का कंसेप्ट का मतलब क्या हो गया, power का कंसेप्ट लाने का मतलब हो गया कि हम, ठीक है, पर यूनिट टाइम में एनर्जी पर यूनिट टाइम। तो यहां से हम power का कंसेप्ट क्यों लाए, ताकि हमें बार बार टाइम नहीं बताना पड़े एनर्जी के लिए, बार बार टाइम नहीं बताना पड़े, तो इसको बोलते हैं इसलिए power. तो power का कंसेप्ट क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट टाइम। हर यूनिट टाइम में कितनी power एब्जॉर्ब हो रही है, उसके बाद आप क्या कह सकते हो, उसको power बोलते हो, ठीक है। सेकंड डायोड, एक बार आप सेशन देख भी सकते हैं पीछे, है ना। डायोड, डायोड का अगर आप कैरेक्टरिस्टिक देखोगे, डायोड का कैरेक्टरिस्टिक देखोगे तो डायोड का कैरेक्टरिस्टिक है आपका इस तरीके का। देखो जरा, ये कैरेक्टरिस्टिक होता है डायोड का। अगर आप इतने नेचर की बात करोगे, इतने नेचर की, ठीक है, ये नेचर, तो इसमें आपको दिखेगा voltage बढ़ रहा है, current नहीं बढ़ रहा है। इसका मतलब यहां पे ये एक्टिव की तरह काम करेगा।
एक्टिव की तरह काम करेगा, ठीक है। अगर मैं इसको यहां पे देखूं, इतना रीजन लूं मैं, केवल इतना सा छोटा सा रीजन, ये वाला, तो अगर आप यहां पे देखोगे हम डायोड को इस रीजन में काम कराते हैं, इस वाले रीजन में काम कराते हैं, तो अगर आप इधर देखोगे इस जगह पे, तो मैं voltage बढ़ा रहा हूं तो current बढ़ रहा है। इसका मतलब यहां पे डायोड करेगा एज अ पैसिव एलिमेंट काम। तो हम काम कराते हैं डायोड को यहां पे, पर इसमें कैपेबिलिटी होती है एक्टिव रीजन की भी। हम्म, ऐसा लग रहा है मैं अगर था तो दो तीन कंसेप्ट नीचे कर जाएंगे। अच्छा ऐसा है क्या? एक्टिव पैसिव बोथ, ठीक है। तो एक्टिव और पैसिव बिल्कुल, और ऐसा ही हमेशा याद रखना, आज आप पैसिव डिवाइस हो, आज पापा से पैसे ले रहे हो, पर जरूरी नहीं है आप जिंदगी भर पैसिव रहोगे, आप कभी ना कभी एक्टिव बनोगे, ठीक है, कभी ना कभी सप्लाई आप भी दोगे। तो दुनिया में ऐसी कोई डिवाइस नहीं होती जो केवल एक्टिव एक्टिव की तरह काम करेगी, है ना। वो कभी ना कभी पैसिव की तरह भी काम करती है, कहीं ना कहीं पैसिव की तरह भी काम करती है। डिवाइस कभी पैसिव की तरह काम कर रही है, वो कहीं ना कहीं एक्टिव की तरह भी काम करेगी। तो इसीलिए ये समझने की कोशिश भी करनी है दुनिया में, जिंदगी में, कि हर कोई केवल एक ही नेचर शो नहीं करता, हर चीज की कंडीशन के हिसाब से वो बदलता रहता है। क्लियर है बात? और यहीं पे आज का सेशन निपटाता हूं मैं, ठीक है। डायोड कैसे सप्लाई करता है? सप्लाई नहीं, एक्टिव का काम हमेशा कभी सप्लाई, डायोड ने, नेटवर्क थ्योरी में हम एक्टिव बोलते हैं जो सप्लाई करता है, ठीक है। पर जनरली कोई चीज सोच सकती है, कोई चीज रोक सकती है, उसको भी हम एक्टिव बोलते हैं। क्लियर है बात? Ohm's law, according to Ohm's law V proportional to I, V proportional to I, ठीक है। चलिए तो आज का सेशन खत्म करते हैं यहीं पे। जित कैसा लगा आप लोगों को जरूर बताएं। कल साढ़े दस बजे मैं इसके आगे बढ़ूंगा, जिसमें मैं बात करूंगा इंडक्टर की, कैपेसिटर की, केवीएल की, केसीएल की। और केसीएल एक ऐसा टॉपिक है जो मुझे पता है कि आप लोगों को लगता होगा आता है, पर पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। हम्म, आपको एक लिंक दी जा रही है मेरे हिसाब से, क्या कहते हैं, आ, एक गूगल फॉर्म दिया गया है बेटा, जिसको आप भरेंगे ताकि आप लोग ये बता सकें कि आपको और क्या-क्या नीड है आपके सिलेक्शन के लिए। और साथ में आपको एक है ना टेलीग्राम लिंक भी दिया होगा, जो भी दिया है, ठीक है। अगर नहीं दिया तो मैं कल जनरेट करवा के डलवा दूंगा या आज शाम को मैसेज में डलवा दूंगा। हम्म, तो वो चीज आपको ज्वाइन कर लेनी है ताकि आपको ये नोट्स मैं प्रोवाइड कर सकूं, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पर खत्म करते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत मजा आया, और कल मिलते हैं साढ़े दस बजे, जिसमें हम लोग देखेंगे इसके आगे की बहुत सारी चीजें जो आप लोगों ने शायद कभी सीखी हो, ठीक है। शुक्रिया, अभी यहीं पे मिलते हैं, मिलेंगे कल साढ़े दस बजे। Thank you.